गुड मॉर्निंग एंड नमस्कार माय डियर स्टूडेंट्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक ब्रांड न्यू मॉड्यूल में। आज से हम शुरू कर रहे हैं technology and environmental issues in India. अद्भुत मॉड्यूल है 15 लेक्चर्स का, और आज हम पहले लेक्चर पर आ गए हैं orientation to science and technology, विज्ञान और प्रौद्योगिकी एक अभिविन्यास। ये हमारा लेक्चर 23 है इन द सीरीज ऑफ 150। एक्साइटेड हैं आप नए मॉड्यूल के साथ में? सारी लाइव क्लासेस बराबर से अटेंड करें। आज जैसे 7 बजे आप आ गए अटेंड करने, बहुत अच्छी बात है। सारे पावर ऑफ 10 सेशंस ढंग से पढ़ें, क्विजेस को सॉल्व करें। हमने संडे को सेशन नंबर 108 भी रिलीज कर दिया है। सैटरडे इवनिंग के डाउट क्लियरिंग सेशन बराबर से अटेंड करें। पिछले सैटरडे का जो डाउट क्लियरिंग सेशन पेंडिंग है वो आज शाम को यानी मंडे शाम को 6 से 8 बजे होगा, और उसमें ये आज का लेक्चर भी हम शामिल कर लेंगे, ठीक है। तो टोटल 6 लेक्चर उसमें हम कवर कर लेंगे, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ठीक है भैया। और इस वीक का जो डाउट क्लियरिंग है वो तो सैटरडे शाम को 6 बजे होगा ही होगा। तो आप सबका फिर से मैं नए मॉड्यूल में स्वागत करता हूं। अच्छे से पढ़ें और पावर ऑफ 10 के सारे सेशंस बहुत ध्यान से करें। दोस्तों, इस कोर्स को आपके समर्थन की बहुत आवश्यकता है। अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों को इस कोर्स के साथ जोड़िए। जितने अच्छे स्टूडेंट जुड़ेंगे उतनी अच्छी लर्निंग कम्युनिटी बनेगी। आप जितना अच्छा इस कोर्स के बारे में फीडबैक देंगे, your word of mouth is all that matters. Thank you very much for your support. पहला मॉड्यूल हमारा कंप्लीट हो गया, दूसरा मॉड्यूल कंप्लीट हो गया, और आज हम शुरू कर रहे हैं 15 लेक्चर का module 3 technology and environmental issues in India. Total 16 module होंगे, सारे 150 सेशन मैं ही कंडक्ट करने वाला हूं। इस मॉड्यूल के 15 लेक्चर्स ध्यान से देख लीजिए। लेक्चर नंबर 23 से 37 तक हम जाने वाले हैं, और आज हम करेंगे orientation to science and technology, जिसमें सबसे मूलभूत बातें मैं आपको विज्ञान और प्रौद्योगिकी की ऐसी ऐसी बताऊंगा कि आपको बहुत मजा आएगा कि इस तरह से भी चीजों को देखा जा सकता है। याद रखिएगा, जितने भी लेक्चर्स हैं इस कोर्स के, 150 लेक्चर्स यहां, जितने पावर ऑफ 10 के सपोर्ट सेशंस हैं, सारे एग्जाम ओरिएंटेड है। अल्टीमेटली आपको एक एग्जाम देनी है और अल्टीमेटली मुझे आपको एग्जाम क्लियर करने में मदद करनी है। और मैं जो कुछ भी पढ़ाऊंगा इस मॉड्यूल में भी, उसका भी मुख्य मकसद आपको परीक्षा में सफलता दिलवाना ही होगा।
तो इसलिए ध्यान से इस बात को समझें। तो आज हम पढ़ेंगे orientation to science and technology. कल सुबह मंगलवार को होगा important concepts in science and technology. Wednesday को हम देखेंगे स्पेस टेक्नोलॉजी, थर्सडे को देखेंगे बायोटेक्नोलॉजी, फ्राइडे को देखेंगे नैनो टेक्नोलॉजी और सैटरडे को देखेंगे AI, virtual reality, crypto, blockchain, CBDC, computer, super computers. ठीक है, सिलेबस का ये पोर्शन आपका कवर होने वाला है। तो ये जीएस थ्री पेपर फोर होगा। मेंस में बहुत सारे एसेज में आपको मदद आएगी और एनवायरमेंट का पोर्शन प्रीलिम्स में तो होता ही होता है। तो इस मॉड्यूल में आपके सिलेबस के काफी मेजर पोर्शंस कवर होने जा रहे हैं। अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए। हर स्टेप पर हमारी कोशिश होती है आपको ये बार-बार ओरिएंट करें कि आप क्या पढ़ रहे हैं और किस दिशा में पढ़ रहे हैं। किसी भी तरह की दिक्कत होने पर आप टीम से संपर्क कर सकते हैं। अपनी नोटबुक बराबर अप टू डेट करते चलें। Wish you all the best. आज का हमारा लेक्चर 23 ऑफ 150, मॉड्यूल 3 का लेक्चर 1। सबसे पहले बात करेंगे मैन एंड हिज टेक्नोलॉजी, उसके बाद बात करेंगे rise of Homo sapiens, the really big things in man's history, the term science and tech, the scientific method, branches, debate and origin of science, scientific temperament, the structure of it all. ये आज का हमारा सबसे शानदार चैप्टर है। Carbon dating process, prelims, MCQs and mains questions, ये हम आज पढ़ने जा रहे हैं। एक्साइटेड? शुरू किया जाए? अरे यस और नो, जोश में बोलो, करके दिखाएँगे पूरा नया मॉड्यूल शानदार तरीके से। दैट्स द स्पिरिट। सुबह सुबह पढ़ाई करने का मजा ही कुछ और होता है। मैन एंड हिज टेक्नोलॉजी। प्यारे दोस्तों, आज नया मॉड्यूल शुरू हुआ है तो आज बड़ी बड़ी बातें होंगी इस मॉड्यूल में, <laughs> बहुत मजा आएगा। Mankind is a recent arrival on earth. मनुष्य प्रजाति की पृथ्वी पर उत्पत्ति हाल ही में हुई है। भाई साढ़े चार सौ करोड़ साल पुरानी पृथ्वी पर 25 लाख साल पुराना प्राणी क्या मायने रखता है? लेकिन उसके बावजूद the impact of mankind has been rather terrific, both cultural and technological. हम बहुत युवा हैं एक प्रजाति के रूप में, लेकिन हमारा सांस्कृतिक और प्रौद्योगिकीय प्रभाव इस पूरी पृथ्वी पर बहुत ही जबरदस्त रहा है। इतने कम समय में we have become the top most predator in the food chain, और हमने दूसरी स्पीसीज की लिमिट्स तय करके रखी हुई हैं। और मॉडर्न टेक्नोलॉजी मानवता को जिस गति से चेंज कर रही है, तो ऐसा लगता है कि भविष्य यहाँ पहले से ही विद्यमान हो चुका है। हमने टूल्स बनाए हैं जो बहुत ज्यादा ताकतवर हो गए हैं और हमने उन टूल्स की मदद से बाकी सारी स्पीसीज पर संपूर्ण नियंत्रण कर लिया है।
ये जो प्रक्रिया है नेचर पर कंट्रोल करने की, ये प्रक्रिया और गति लेती जा रही है और अगले 50 साल तो बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेशनल हो जाएँगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी अब अपने एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के फेज में पहुँच गई है, जिसके परिणाम क्या होंगे आज किसी को भी पता नहीं है। हम यही उम्मीद कर सकते हैं कि सब अच्छा हो। डोमिनेंट ग्लोबल पावर्स आज वो हैं जो टेक्नोलॉजी में बहुत ज्यादा निवेश करके खुद को आगे रखे हुए हैं। जितनी भी दुनिया में टॉप मोस्ट शक्तियाँ हैं उन सब में एक चीज कॉमन है आज, वो देश की सरकारें लगातार पिछले 30 40 50 साल से लगातार as a state policy research और डेवलपमेंट में, साइंस और टेक्नोलॉजी में जबरदस्त निवेश कर रही हैं। तो आज उनके पास वो हथियार आ गए हैं। हथियारों का मतलब सिर्फ आर्म्स एम्यूनिशन नहीं होता है, हथियारों का मतलब हर प्रकार की technology, for example making the most complex semiconductors, जिससे उनकी हेजेमनी बरकरार है, एक प्रभुत्व बरकरार है, आधिपत्य बरकरार है। ये सब इतना तेजी से कैसे हो गया? कुछ ट्रेंड्स हैं जिससे हम थोड़ा समझ सकते हैं। तो इससे पहले कि हम rise of Homo sapiens as a species पर जाएँ, मैं आपकी नजर में ये कुछ बड़े ट्रेंड्स लाना चाहता हूँ। ये रहे वो बड़े ट्रेंड्स। दोस्तों, सबसे पहले जो हम सबसे प्रथम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बोलते हैं वो ब्रिटेन की औद्योगिक क्रांति होती है। और आज क्लाइमेट चेंज के भी सारी रीडिंग जो ली जाती हैं वो with respect to pre industrial era, यानी इस युग के समय से ली जाती है। उसके बाद age of steam and railways होती है, age of steel, electricity and heavy engineering, age of oil, synthetics and mass production, and age of information and telecom. पाँच बड़ी टेक्नोलॉजी के रेवोल्यूशंस को मोटे तौर पर ऐसा ही दिया जाता है। इन पाँचों में आप देखेंगे कि रेट ऑफ चेंज भी बढ़ता चला जा रहा है, तेज होता चला जा रहा है। और इन परिवर्तनों ने सोसाइटी, पॉलिटिक्स और कल्चर को पूरी तरह से परिभाषित किया है। जिन जिन युगों में ये हुई हैं उन उन युगों का समाज, राजनीति, संस्कृति सब बदलता चला गया। इनका इंपैक्ट काफी अनप्रेडिक्टेबल होता है और पूरे के पूरे पावर स्ट्रक्चर्स वाइप आउट हो जाते हैं। तो आज जिस प्रकार का टेक्नोलॉजिकल चेंज चल रहा है, ये 10, 15, 20, 25 साल बाद कौन-कौन से पावर स्ट्रक्चर्स को रेवोल्यूशनरी ढंग से बदल देगा, कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। अगर प्रेडिक्ट कर पाते तो वो चेंज ही नहीं आते। तो ये है मैन एंड his technology का एक फर्स्ट इंट्रोडक्शन। लेकिन अब हम थोड़ा जाके समझना चाहते हैं राइज ऑफ होमोसेपियंस, अर्थात आपकी और मेरी जो हमारी कॉमन प्रजाति है होमोसेपियन, इसका उदय इतना तेजी से आखिर हुआ तो हुआ कैसे?
इसमें हम ये सारी चीजें देखेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन है और ये सारी चीजें परीक्षा के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण है। एक बात याद रखिएगा, आजकल जिस तरह के सवाल बनते हैं कुछ भी पूछा जा सकता है और हर छोटी से छोटी चीज आपके लिए परीक्षा की तैयारी ही है। इस बात को बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा। बात समझ में आ गई मेरी या नहीं? आ गई ना? गुड। ये पूरा का पूरा सेशन हम यूट्यूब पर भी फ्री रिलीज कर रहे हैं दोस्तों, और मैं उम्मीद करूंगा कि यूट्यूब पर देखने वाले मेरे सभी साथी इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे, चैनल के साथ जुड़ेंगे और इस कोर्स में, Powerpack Course में जल्दी से जल्दी एनरोल करवा लेंगे। एनरोलमेंट की लिंक सभी यूट्यूब के स्टूडेंट्स के भले के लिए बोल रहा हूं, नीचे कमेंट्स में दी हुई है। So thank you for all your support. The rise of Homo sapiens. जब हम बात करते हैं होमोसेपियंस प्रजाति का उदय, बहुत सारी होमो स्पीसीज का उदय पिछले 25 लाख सालों में हुआ है। इतना डेटा तो आज है, लेकिन आज केवल एक स्पीसीज जिंदा है होमोसेपियंस, और अगर बहुत ही प्रिसाइज हम बोलें तो होमोसेपियंस सेपियंस, जो कि 1.5 लाख साल पहले से उदय हुई। होमोसेपियंस तीन साढ़े तीन लाख साल पहले उदय हो चुकी थी। यह बात तो किसी को अभी तक पक्के से नहीं पता है कि ये जो होमोसेपियंस हैं, यानी कि आप और मैं, हम लोगों ने ही हमारे इन कजिन्स का विनाश कर दिया लाखों सालों में, या इनका विनाश इनके अपने नेचुरल कारणों से हुआ, यह अभी किसी को फॉर श्योर तो पता नहीं है। लेकिन हमारे शरीर का ब्लड में जो डीएनए मिलता है, शरीर में कहीं भी डीएनए मिलता है, उसका जब एनालिसिस करते हैं तो हमें ये दूसरी होमो स्पीसीज के डीएनए के अंश मिले हैं। Genetic mixing has happened across species, at least Homo sapiens और निएंडरथॉल्स का तो मिक्सिंग हुआ है। तो हमारे खून में हमें हमारे कजिन्स होमो निएंडरथलेंसिस के भी जेनेटिक सिग्नल्स मिलते हैं, इंटरमिंगलिंग हुई है अक्रॉस स्पीसीज। नेचुरल एवोल्यूशन के अलावा भाई इस पृथ्वी पर जितनी भी आज प्रजातियां हैं उनका विकास क्रम एक सिद्धांत के हिसाब से चलता है जिसको हम origin of species by natural selection कहते हैं। चार्ल्स डार्विन का दिया हुआ यह सिद्धांत समय की कसौटी पर खरा उतरा है। ये एक ओरिजिनल ओरिजिन ऑफ स्पीसीज है। आगे चल के एग्जाम वगैरह पास हो जाओ, ऑफिसर बन जाओ, तो फिर इस तरह की कुछ किताबें जरूर खरीद लेना। ये मैं अपनी पर्सनल लाइब्रेरी में से आपको दिखा रहा हूं। The origin of species by Charles Darwin ने इसको अकाट्य तरीके से समझाया है और समय के साथ वो थ्योरी बिल्कुल सही साबित हुई है। नेचुरल एवोल्यूशन से तो हमारा एवोल्यूशन जो हुआ है हुआ है, लेकिन हमारे पास किस्मत से और दूसरे बहुत सारी चीजें भी थी, जिस वजह से आज हमने पूरी दुनिया पर एक तरफा नियंत्रण कर लिया है। तो राइज ऑफ होमोसेपियंस जब हम देखते हैं तो हम उसमें क्या देखते हैं? आज हम जहां तक पहुंचे हैं, ये रहे होमोसेपियंस।
उसमें हमारे सबसे पहले सच्चा एंसेस्टर होमो हैबिलिस माना जाता है, लगभग 25 लाख साल पहले का। हैबिलिस यानी हैंडी मैन जो टूल्स बनाता था। खैर, होमोसेपियंस को जो बड़े लाभ हुए हैं, सबसे पहले हम कहेंगे taming of fire and cooking of food. प्यारे साथियों, होमोसेपियंस ने अग्नि पर काबू पाना सीख लिया। ये गेम चेंजर हो गया। गेम चेंजर शब्द आजकल हर कोई यूज करता है, हर चीज में यूज करता है। इतने गेम इतने चेंज हो रहे हैं कि वहीं आ जाते हैं लौट के चेंज होने के बाद। एनीवे, होमोसेपियंस ने गेम चेंजर ये था कि अग्नि पर कंट्रोल किया, टेमिंग ऑफ फायर, और उस फायर में एक्सीडेंटली उसने खाना पकाना सीख लिया। ऐसा हजारों सालों में अलग-अलग जगह हुआ होगा, कई जगह एक साथ पैरेलल हुआ होगा एक्सीडेंटली। हमारे पूर्वज कच्ची वेजिटेशन और कच्चा मांस खाते थे। आज जितने भी 780-790 करोड़ इंसान हैं पृथ्वी पर, हम सबके जो ओरिजिनल पेरेंट्स रहे हैं, सबने मीट खाया है 100% विदाउट फेल, जिंदा ही नहीं रहते अदरवाइज। वेजिटेशन और मीट ये कॉमन डाइट थी। कई कई जगहों में सिर्फ मीट का ही डाइट होता था, जानवरों को मारो और खाओ, जिंदा रहना है तो। कच्चा मांस खाया जाता था, कच्ची वेजिटेशन खाई जाती थी। शरीर को उसको पकाने में, मतलब पचाने में बहुत समय लगता था। शरीर की अग्नि उसको अंदर से पचाएगी, पका देगी, खत्म कर देगी, एनर्जी निकाल लेगी, बहुत लंबी प्रोसेस होती थी। But the moment we discovered fire and we started cooking food on it, the process which may have taken several hours would now have taken probably 30 minutes, 40 minutes, 50 minutes, 1 hour, 1.5 hours. So the whole biology of Homo sapiens got turbocharged. अब हमारा शरीर और हमारा दिमाग न्यूट्रिशन बहुत जल्दी जल्दी प्राप्त करने लगा और दिमाग के साइज में एक्सप्लोजन हो गया। लेकिन केवल taming of fire of cooking of food ये एक डिफरेंशिएटर नहीं हो सकता था। दूसरा था इरेक्ट पोस्चर ऑफ बॉडी। हमारे दोनों हाथ फ्री हो गए, हमारा फील्ड ऑफ विजन बहुत ब्रॉड हो गया और हम दूसरे जानवरों से खुद को बचाने के प्रयास करने में सफल थोड़े ज्यादा होने लगे। तीसरा हमारा डिफरेंशिएटर था very large brain to body ratio. हमारी साइज की बॉडी के लिए हमारा ब्रेन बहुत ही बड़ा है। चौथा बहुत बड़ा फायदा हमको एवोल्यूशन ने दिया, अपोजेबल थम्स। हमारे अंगूठे ऐसे चलते हैं, इससे हम लकड़ियां पकड़ सकते हैं, हथियार बना सकते हैं। बहुत से जानवरों में अपोजेबल थम्स होते ही नहीं है। ये एक ऐसा एज हमें मिला जिसने, जैसा कहते हैं गेम चेंजर, गेम चेंज ही कर दिया। ये गेम चेंजर सबसे वैसे मुझे थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि गेम चेंजर, एनीवे।
तो अपोजेबल थम्स का महत्व आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ईयर लॉन्ग रिप्रोडक्टिव साइकिल, तो human females can reproduce all year long, unlike many animal species that have a very limited time of reproduction. तो ये एक एज है कम्युनिकेशन एबिलिटी, इसने सबसे गंभीर प्रभाव डाला हमारे एंसेस्टर्स के एक होके टीम वर्क करने में। तो ये जो पूरा कम्युनिकेशन का बॉडीली चैनल हमारे पास तैयार हुआ, brain and the entire apparatus inside the throat and the tongue and the ability to make sounds which could then be converted to words and finally evolution of writing in recent years, recent tens of thousands of years, ये जो कम्युनिकेशन था इसने बड़े-बड़े ग्रुप्स को बना के होल्ड करने में हमारी बहुत मदद की। वैसे कम्युनिकेशन बहुत सारे जानवर करते हैं, लेकिन जितना रिफाइंड हमारे एंसेस्टर्स कर पाते थे उतना कोई नहीं। एंड फाइनली आधुनिक युग में, यानी 5, 10, 15, 20 हजार सालों की बात कर रहा हूं अब मैं, एकदम मॉडर्न युग में, ability to create fictional truth, काल्पनिक सत्य बनाने की क्षमता। जानवरों में अगर एक चिंपांजी दूसरे चिंपांजी को केला देता है तो वो बदले में उसको पैसा नहीं देता है। इंसानों ने पैसा बना लिया। पैसा एक काल्पनिक चीज है, it's an absolutely fictional thing. And the whole world has now been benchmark goods, services, people on the scale of money. There is no bigger fiction than money, and the entire humanity stands on money. इस तरह के फिक्शन क्रिएट करके हम लाखों लोगों के ग्रुप्स को जोड़ पाए। नहीं तो 50, 100, 150 का ह्यूमन ग्रुप बनते ही ग्रुप टूट जाता था, लोग आगे बढ़ जाते थे। आउट ऑफ अफ्रीका थ्योरी में यही हुआ था ना कि जहाँ ग्रुप का साइज 150 बना प्लस माइनस 10%, वो एक ग्रुप टूटता था, आगे बढ़ता था, बढ़ता था, ऐसे करते करते तो पूरी दुनिया में फैले हम लोग, हमारे एंसेस्टर। जब सेटल हुए एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन के आसपास, और उसके बाद ये फिक्शनल ट्रूथ कि भाई हमारे ट्राइब का प्राइड, अब ये प्राइड जो चीज है ये टोटली फिक्शनल है, ये कहीं होती तो है नहीं, it exist in the mind as a creation, as a fiction. Pride के लिए अब लोग गले काटने को भी तैयार हो गए हैं, पहले ऐसा नहीं होता था। So the moment you create fictional truths like money, like pride, like some say religion, कि अल्टीमेटली एक कहानी है, और उसके लिए करोड़ों लोग जुट के एक साथ स्काई डैडी की पूजा करने को तैयार हैं। ये सब चीजों का बहुत डिटेल्ड एनालिसिस बहुत सारे राइटर्स ने किया, मैं उन्हीं की शब्दावली यूज कर रहा हूँ कि the ability to create fictional truths has completely change the fortunes of mankind. आज एक देश के लिए लड़ने और मरने के लिए करोड़ों लोग तैयार हैं। आज से सिर्फ 3, 4, 5 हजार साल पहले देश का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। आज से सिर्फ 400 साल पहले नेशन स्टेट ये कॉन्सेप्ट ही नहीं था, वो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से आया यूरोप की सॉवरेन स्टेट। तो ये सब कॉन्सेप्ट्स इंसान बनाता जा रहा है which are basically fictional, they don't exist in reality, but we create that reality. और इस वजह से हमारा पूरा का पूरा सिस्टम ऐसा बन गया है कि हम एक बड़ी स्पीसीज के रूप में एकजुट होकर रह पा रहे हैं। समझ में आ रही है ना बातें? नहीं आए तो ये किताबें खरीद के पढ़ लीजिएगा। Sapiens by Yuval Noah Harari, Early Indians by Tony Joseph, शानदार चीजें हैं, विज्ञान आधारित हैं। ये पढ़ेंगे आप तो होमोसेपियंस की कहानी क्या है सरल भाषा में समझ में आएगी। ये पढ़ेंगे आप तो इंडियन पॉपुलेशन कैसे बनी उसका पूरा जेनेटिक प्रूफ के साथ टोनी ने बहुत अच्छे से समझाया है। समय मिले तो खरीद के पढ़िएगा। वैसे एग्जाम के लिए इतना जरूरी नहीं है तो आप ऑफिसर बन जाएं उसके बाद भी कर सकते हैं, लेकिन ज्ञान की यात्रा जारी रहनी चाहिए। जितने लोगों ने किताबें पढ़ ली है और आपको क्या-क्या सीखने को मिला हमें जरूर बताइएगा। क्लियर हो गया? अब अगर ब्रेन की स्टडी करनी है तो मैं थोड़ा सा आपके लिए कंटेंट दे देता हूं, क्या पता कौन सी चीज कहां किस परीक्षा में आ जाए। बेसिकली होमोसेपियन ब्रेन के तीन लेवल्स बताए जाते हैं। जहां से शुरू हुई थी ब्रेन की उदय की, जो हमारा एनिमल पोर्शन है, आर कॉम्प्लेक्स, रेप्टिलियन कॉम्प्लेक्स, जो हमारे अंदर का जानवर है, R complex, basic biological drive. फिर आता है लिम्बिक सिस्टम, ये हमारे इमोशंस वगैरह को कंट्रोल करता है। और फिर आता है नियोकॉर्टेक्स, सारे कॉग्निटिव फंक्शंस वहां से कंट्रोल होते हैं। ये तो एक बहुत बड़ा साइंस है ब्रेन का, इसकी फिजियोलॉजी एज वेल एज इसकी वर्किंग का, और इस पे बहुत डिटेल रिसर्च अभी चल रहा है, but no one has truly understood a lot about how the brain works. फिलहाल ह्यूमन ब्रेन अगर आप मान लें डेढ़ किलो का मोटे तौर पर, और छियासी बिलियन न्यूरॉन यानी कि 8600 करोड़ न्यूरॉन सेल से बना हुआ है। अलग-अलग जानवरों के साथ इसका रिलेटिव कंपैरिजन भी आपको दे दिया जाए। लेकिन ऐसा नहीं है कि इंसान का दिमाग ही सबसे बड़ा है, दूसरे भी और बहुत सारे जानवर हैं जिनके दिमाग बड़े होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ये वेल के ब्रेन का साइज देखेंगे तो ये इंसान के दिमाग के साइज से बहुत बड़ा है। लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा, वो वेल आज दुनिया पे राज नहीं कर रही है, इंसान राज कर रहा है। इसका एक बहुत बड़ा कारण यह है कि हमारे पास जो दूसरे एवोल्यूशनरी एडवांटेजेस हो गए वो इन स्पीसीज के पास शायद नहीं रहे, इसीलिए आज हम आगे आ गए हैं। यहां एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, और वो ये कि हम ह्यूमन बीइंग्स जो हम पूरे के पूरे इवॉल्व होके यहां तक आए हैं, we owe our existence to a very big rock that decided to fall on earth 6.5 crore years ago. 15 crore सालों तक पूरी दुनिया में लैंड, एयर, वाटर, डायनासोरों का राज था। हर तरह के मैमल्स एकदम छोटे साइज के चोरी छिपे छुप के रहते थे क्योंकि डायनासोर मार डालते थे। And mammals really had no chance. आप और हम मैमल्स हैं, स्तनपायी जीव।
अचानक से एक दिन साढ़े छह करोड़ साल पहले एक बहुत बड़ी चट्टान दस किलोमीटर चौड़ी पृथ्वी पर आ गई। अब इतनी बड़ी चट्टान आएगी तो विध्वंस ही होगा। और उस एक दिन ने सब बदल दिया। उसके कुछ ही हजार साल में पूरी इकोलॉजी चेंज हो गई, डायनासोर सारे गायब हो गए और अचानक से मैमल्स को पूरी दुनिया डायनासोर फ्री मिल गई। मैमल्स में बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हो गया। उस एक दिन की कहानी इस किताब में बहुत अच्छे से कवर्ड है, the rise and fall of the dinosaur, Steve Brusatte ने लिखी है। जैसा मैं कह रहा हूं, ये पढ़ना एकदम से एग्जाम के लिए जरूरी नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं अपनी लाइब्रेरी में बैठा हूं, मैंने कुछ किताबें आज के लिए रेलेवेंट निकाल के रखी हैं। आप में से कुछ बड़े इंक्विजिटिव माइंड्स हैं, तो मेरी ड्यूटी है आपको बताते चलूं कि ऐसी चीजें पढ़ेंगे तो लाइफ में बहुत फायदा होगा। इसमें उस एक दिन की कहानी है जिस दिन वो चट्टान आई थी, और उसके पहले और उसके बाद क्या हुआ वो इस ऑथर ने बहुत अच्छे कहानी के रूप में समझाया है। ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि हम खुद पर कितना भी घमंड कर लें, अगर वो चट्टान नहीं आई होती तो न मैं होता ना आप होते, <clears throat> सिर्फ डायनासोर्स होते। ये तो बिल्कुल तय बात थी, पंद्रह करोड़ साल से तो वही थे ना, तो ऐसा क्या हो जाता कि वो खत्म हो जाते। <clears throat> लेकिन वो हो गए क्योंकि पूरी पृथ्वी पर धमाका हो गया उस चट्टान के आने से। वो हम आगे के लेक्चर्स में इस मॉड्यूल में पढ़ेंगे, आपको अलग से पढ़ाएँगे कि किस प्रकार वो एक्सटिंक्शन इवेंट हुआ और कैसे राइज ऑफ मैमल्स हुआ। आ गया समझ में? तो इस सेक्शन को समराइज करते हैं और उसके बाद really big things in man's history देखते हैं फटाफट। देखिए दोस्तों, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मैं आपको एक चीज और बता देता हूं। आप ये जितने भी ब्रेन्स देख रहे हैं, एक बहुत कमाल की बात यह है कि इन सारे ब्रेन्स में जो सेल्स होते हैं, जो न्यूरॉन्स होते हैं, brain cells, they are identical in all species. हमारे पास कोई अलग तरह के न्यूरॉन्स नहीं है, दूसरे जानवरों के पास भी बिल्कुल सेम न्यूरॉन्स होते हैं। भाई डीएनए के लेवल पर, जेनेटिक लेवल पर तो सभी स्पीसीज फंडामेंटली तो एक समान ही है ना, बहुत माइनर वेरिएशन से सब हो जाता है। तो न्यूरॉन्स आइडेंटिकल होते हैं, इतना दिमाग में रख लेना। चलिए दो मिनट में इसको समराइज करते हैं। आखिर इंसान सबसे आगे कैसे निकल आया? क्या कोई जादुई फॉर्मूला था जो इंसान आगे आ गया? कुछ समय तक विज्ञान गलत तरह से यह सोचता रहा कि ह्यूमंस के पास ही एक विशेष तरह का ब्रेन सेल न्यूरॉन है, स्पिंडल न्यूरॉन या वॉन इकोनोमो न्यूरॉन। लेकिन बाद में विज्ञान को समझ में आ गया कि यह पूरी बेवकूफी, ऐसा कोई इंसान के पास स्पेशल न्यूरॉन नहीं होता है। Great apes, whales, dolphins, elephant, सबके पास फ्रंटल कॉर्टेक्स में ये न्यूरॉन्स मौजूद हैं। तो सिर्फ ब्रेन साइज की बात नहीं होती है, रिलेटिव ब्रेन साइज की भी बात नहीं होती है, या एब्सोल्यूट नंबर ऑफ न्यूरॉन्स की भी बात नहीं होती है जो हमको दूसरों से अलग करती है।
शायद समय के साथ हमारे ब्रेन सेल्स की इंटरनल वायरिंग बहुत स्ट्रीमलाइन हो गई, हमारा शरीर का मेटाबॉलिज्म प्रोसेस बहुत एफिशिएंट होकर हमारे ब्रेन को एनर्जी बहुत अच्छे से देने लगा। मैंने खाना पकाने की बात की थी ना, वेज और नॉन वेज दोनों, यानी कि वेजिटेशन हम खाते थे और मीट खाते थे। अवर साइनेप्सिस जो न्यूरॉन्स के अक्रॉस मैसेज जाते हैं वो बहुत ज्यादा परिष्कृत हो गया। चार्ल्स डार्विन ने कहा था कि होमोसेपियंस बहुत सारे फैक्टर्स से ब्लेस्ड हो गए नेचुरल एवोल्यूशन में और इसलिए यहां आ गए, नहीं तो कोई और स्पीसीज यहां होती। लेकिन अगर हम यूनिक हैं तो हम उतने ही यूनिक हैं जितना हर दूसरी स्पीसीज भी यूनिक है। आ गई बात समझ में? तो यह है पूरी कहानी हमारे यूनिक होने की। दरअसल हम यूनिक हैं, लेकिन फिर हर स्पीसीज यूनिक है और हमारे ब्रेन सेल्स को यूनिक है नहीं, क्योंकि सबके एक समान ही है। अब आते हैं the really big things in man's history. आज हम साइंस और टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको स्पीसीज लेवल एवोल्यूशन से धीरे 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 आगे मॉडर्न इतिहास में लाऊंगा और उसके बाद the structure of it all में हम देखेंगे कि आधुनिक विज्ञान जो 400, 500, 600 सालों में इतना इवॉल्व होके आया लार्जली फ्रॉम यूरोप, ये कैसे इवॉल्व हुआ, इसमें कौन 10-15 बड़े थिंकर्स थे, उन्होंने ऐसा क्या बता दिया जो ये आधुनिक दुनिया हमारे आसपास की क्रिएट हो गई, वो सब हम देखेंगे। So the really big things in man's history. अगर हम पूरे मानव इतिहास की बात करें, द टेमिंग ऑफ फायर, इसमें कोई शक नहीं है। हमारे पूर्वजों ने जब अग्नि पर काबू पाया, उससे जानवरों से लड़ने में हम सफल हुए तो हमारी जिंदगी बचने लगी और अंततः किसी दिन हमने खाना पकाना सीख लिया होगा, जिसने हमारे पूरे डाइजेशन को बदल के रख दिया। हम एकदम आगे निकल गए, समझ रहे हैं? और इसमें बहुत सारे लोग मारे भी गए होंगे इस पूरी प्रोसेस में, आग से खेलते हुए बेटा। दूसरा है चक्का या व्हील। जैसे ही व्हील पहली बार इंसान को समझ में आया होगा तो उसको यह समझ में आया होगा कि सामान को यहां से वहां ले जाने में यह बहुत काम की चीज हो सकती है। Wheel would have really kept the wheels moving, so to say. चौदहवीं और पंद्रहवीं सदी आते आते ग्यूटेनबर्ग प्रिंटिंग प्रेस तैयार हो चुकी थी। विचारों की उपलब्धता का लोकतांत्रिकरण इसने किया, क्योंकि प्यारे दोस्तों इसने सबसे पहले बाइबल छाप के दे दी। और जैसे ही बाइबल छपी, अब जो ईसाई लोग थे उनके और भगवान के बीच में अब उनको किसी चर्च या पादरी की जरूरत नहीं थी, वो बाइबल खुद पढ़ सकते थे। इसको कहते हैं democratisation of society. Printing press ने चर्च और सिटीजन्स के बीच का रिश्ता यूरोप में बिल्कुल बदल के रख दिया और इंटरनेट ने वही काम बीसवीं सदी में आके किया।
हर किसी के पास एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है। अभी मेरे घर में कुछ काम चल रहा था और उस दिन यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ ही था। पुतिन जी अपने चार दिन के युद्ध के लिए यूक्रेन गए थे, पांचवा छठा महीना चल रहा है। खैर, तब तो वो चार दिन के लिए गए थे कि बस आ रहा हूं अभी अभी निपटा, अभी अभी आया, शाम तक आ जाऊंगा टाइप्स। सात आठ दिन जब मेरे घर में काम चला तो जो कारीगर थे उनका एक सुपरवाइजर था, वहीं वो दिन भर उनके साथ ही रहता था। वो दिन भर यूक्रेन युद्ध के अपडेट्स देखता रहता था मोबाइल फोन पे फोर जी इनेबल्ड। ये क्रांति है, ये ज्ञान की क्रांति है। वो व्यक्ति जो शायद कभी स्कूल कॉलेज जा नहीं सके, जो शायद पढ़ना भी बहुत अच्छे से नहीं जानते होंगे, उन तक ज्ञान पहुंच रहा है इंटरनेट से, और ये बहुत अच्छी बात है। इसके अपने खतरे हैं, मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन और बहुत लार्ज स्केल प्रोपेगेंडा कैंपेन, वो माइनस पॉइंट्स हैं, लेकिन प्लस पॉइंट्स भी हैं। तो जो प्रिंटिंग प्रेस ने आज से 500 साल पहले किया, इंटरनेट आज कर रहा है। सिलिकॉन चिप, पूरी दुनिया आज इंटरनेट बेस्ड हो गई। और जो सेमीकंडक्टर्स चिप्स में आने लगे, these semiconductor chips are the basic backbone of modern society. पिछले दो साल में सेमीकंडक्टर चिप्स की सप्लाई पाइपलाइन दुनिया भर में खराब हुई तो आपने देखा कितनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज का प्रोडक्शन आधा हो गया। कंप्यूटर से लेके आपके मोबाइल फोन तक और आपके घर में लगे हुए स्मार्ट टीवी से लेके आपकी गाड़ी तक, बिना सेमीकंडक्टर बेस्ड चिप्स के आज कुछ चल ही नहीं सकता। पूरी आधुनिक हमारी ये सिविलाइजेशन सेमीकंडक्टर चिप्स पर आके अटक गई है। जो देश इसमें सबसे आगे हैं उनके पास एक यूनिक कॉम्पिटिटिव एज है। फॉर एग्जाम्पल, कौन से ऐसे देश हैं जहां ये सबसे ज्यादा है, बताइए। ताइवान के पास दुनिया की सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर फैब्रिकेटिंग फैक्ट्री है और चाइना उसको हथियाना भी चाहता है। अब वो एक अलग कहानी है, उसको आगे के मॉड्यूल्स में हम पढ़ाएंगे। और इन सब ने आदमी की सोशल ऑर्बिट को बदला, समझ गए आप। और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन अभी आपको हमने ये चार बताई। अब मैं आपको एक छोटा सा एक मिनट का बढ़िया सा प्रेजेंटेशन दिखाता हूं। सन 1900 से लेके लेटेस्ट समय तक हर 10-10 साल में क्या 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 बड़ी चीजें आई, आइए देखना शुरू करते हैं। तो आप कुर्सी की पेटी बांध लीजिए। Big innovation through the twentieth century का एक छोटा सा प्यारा सा प्रेजेंटेशन मैं आपको दिखाऊंगा, इसे अच्छे से एंजॉय कीजिए। कुछ चीजें होती हैं जिनको दिल खोल के एंजॉय करना चाहिए, ये उसमें से है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी बहुत बढ़िया टॉपिक है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ उसको इतने बासी और बोरिंग तरीके से बच्चों को पढ़ाया जाता है कि लोगों को बोझ लगता है। मेरे साथ ऐसा नहीं होगा, इस पूरे मॉड्यूल में आपको मैं खूब आनंद दिलाऊंगा। ये पूरा सेशन मैं यूट्यूब पे फ्री भी दे रहा हूं, सभी स्टूडेंट से अच्छे से इसको देखने की अपील है, आपको बहुत सीखने को मिलेगा, एग्जाम में आप इसको यूज भी कर सकते हैं। शुरू करते हैं big things through the twentieth century.
आँखों ही आँखों में इशारा हो गया, बैठे बैठे जीने का सहारा हो गया। हमने देखते ही देखते इतने परिवर्तन देखे और आई कैन गारंटी यू आने वाले 30, 40, 50 साल में ये सारी चीजें एकदम पुरानी हो जाएँगी। मुझे तो डर लगता है कि आज से 30 साल बाद के बच्चे जब हम लोगों के आपके हमारे फोटोज देखेंगे आज के सबके हाथ में एक एक मोबाइल, तो वो बहुत हंसने वाले हैं हमारे ऊपर और एक दूसरे की तरफ हँसते हुए बोला क्या तेरे दादाजी कितने ओल्ड फैशन थे, मोबाइल हाथ में लेके चलते थे यार, बहुत ही बैकवर्ड लोग थे यार तुम।
तो वो दिन ज्यादा दूर नहीं है और ये चेंज हम उस दौर से गुजर ही रहे हैं, पता भी नहीं चल रहा है, चेंजेस आते जा रहे हैं। ऐसा ही होता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के साथ, यही होता है। तो हमने इतनी सारी बातें की, लेकिन हमने साइंस और टेक्नोलॉजी को डिफाइन तो किया ही नहीं। समय आ गया है डिफाइन करने का। बड़ी फेमस इलस्ट्रेशन सीरीज कुछ आर्टिस्ट ने बनाई है इन विषयों के ऊपर, जिसमें थिंकिंग, कॉन्शियसनेस, अंडरस्टैंडिंग, एनालाइजिंग की बातें होती हैं। एक छोटी सी बच्ची है, पांच छह साल की होती है, जब वो पहली बार सोचना शुरू करती है तो एक विचार उसके मन में जरूर आता है कि मैं सोच रही हूं और ये मेरा एक विचार है, ये भी एक विचार है, ये भी एक विचार है, तो क्या मैं अकेली हूं जो सोच रही हूं या बाकी के सब लोग भी सोचते हैं? ये कैट सोचती है क्या? आप बात समझ रहे हैं? और थिंकिंग से फिर अगला थॉट निकल कर आने लगता है। कभी-कभी बच्चे ये भी सोचते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं अकेला ही थिंकिंग हूं और ये बाकी के सारे लोग रोबोट्स हैं। ये बड़ी नेचुरल सी बातें हैं। थिंकिंग की प्रोसेस कॉन्शियसनेस तक ले जाती है, कॉन्शियसनेस की प्रोसेस अंडरस्टैंडिंग तक ले जाती है और अंडरस्टैंडिंग की प्रोसेस एनालाइजिंग तक ले जाती है। बात समझ में आई आपको? थिंकिंग, कॉन्शियसनेस, अंडरस्टैंडिंग, एनालाइजिंग, चार चीजें होती हैं। आइए अब इन टर्म्स को थोड़ा बारीकी से देख के समझ के फिर कुछ एक्सरसाइजेस करते हैं। ये जो साइंस शब्द है लैटिन साइंशिया से आता है, नॉलेज। हम कह सकते हैं it is a system of acquiring knowledge based on the scientific method. और इस साइंटिफिक मेथड से जो नॉलेज अक्वायर होता है, that entire body of knowledge itself is science, है कि नहीं? तो साइंस दो चीजों के लिए यूज होता है। एक तो सिस्टम है नॉलेज अक्वायर करने का और उसमें साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल आवश्यक है, और जो organised body of knowledge create होती है उसको भी हम साइंस ही कहते हैं, अर्थात विज्ञान। ठीक है, लेकिन इससे पहले कि मैं टेक्नोलॉजी पर जाऊं, प्योर साइंस और अप्लाइड साइंस का अंतर समझ लीजिए। यदि science is being done only to gather knowledge, हम प्रकृति के अलग-अलग रहस्यों का पर्दाफाश कर रहे हैं, वो साइंस की प्रोसेस है, साइंटिफिक मेथड से, that is pure science. But if some science is specifically used for some human need, that becomes applied science. तो आपने अपने कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में अप्लाइड साइंसेस डिपार्टमेंट और ऐसी सब चीजों के बोर्ड देखे होंगे। तो प्योर साइंसेस और अप्लाइड साइंसेस में अंतर यह होता है। समझ में आ गया? प्रायोगिक बनाम शुद्ध विज्ञान। अब टेक्नोलॉजी क्या होती है? टेक्नोलॉजी एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। इसमें हम साइंस के इस्तेमाल से टूल्स और क्राफ्ट्स का निर्माण करते हैं to serve mankind's needs in a commercial way. Technology is always commercial. वहाँ साइंटिफिक रिसर्च यूज होती है, पैसा कमाना, प्रॉफिट कमाना एक लक्ष्य होता है। ऐसे टूल्स, ऐसे प्रोडक्ट, ऐसी सर्विसेज, ऐसी क्राफ्ट्स को बना के जो ह्यूमन नीड्स को फुलफिल करें। इनमें से सबसे बड़ी ह्यूमन नीड है एनवायरमेंट पे कंट्रोल करना। भाई एयर कंडीशनर अल्टीमेटली वही करता है जिसके लिए फिर बिजली भी चाहिए। ह्यूमन सोसाइटी में technology comes from both science and engineering. हालाँकि कभी-कभी टेक्नोलॉजी अपने आप में भी आती है। हमारे पूर्वजों ने जब एक लकड़ी के डंडे पे पत्थर बांधा और जानवरों से लड़े तो वो एक टूल था, वो एक टेक्नोलॉजी थी। उन्होंने उसके पीछे का साइंस नहीं सोचा था, शायद उस वक्त वो उस स्थिति में नहीं थे, लेकिन उन्होंने टेक्नोलॉजिकल टूल तो बना लिया था। तो कई बार टेक्नोलॉजी अपने आप भी अस्तित्व में आ जाती है, हर बार वो साइंस और इंजीनियरिंग से ही आएगी ऐसा आवश्यक नहीं भी होता है। आई होप ये क्लियर हो रहा है आपको डेफिनेशंस में। तो एक बार कमेंट में आपने अभी तक क्या समझा the difference between science and technology, हमें जरूर समझाइए कमेंट थ्रेड में। और लेक्चर आपको कैसा लग रहा है, आपकी रिएक्शन का इंतजार है। तो साइंस में नॉलेज एक्वायरिंग चलती रहती है, ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन होता है नेचुरल फिनोमिनन को समझने के लिए इत्यादि। आ गया समझ में? अब अगर मैं आपसे पूछूँ which one is science and which one is technology, मतलब लेफ्ट वाला बॉक्स साइंस है या टेक्नोलॉजी है और राइट वाला बॉक्स साइंस है या टेक्नोलॉजी है, तो आप क्या जवाब देंगे? यह रहा हमारा पहला सवाल। इस सवाल को ध्यान से देखें और हमें बताएँ दोस्तों, how did so much of water appear on earth? पृथ्वी पर इतना सारा पानी गुरु कहाँ से आ गया? How to study the huge oceans below our feet? हमारे पांव के नीचे जो ओशंस हैं जमीन के अंदर, उनका अध्ययन कैसे करें? अब इसमें साइंस क्या है और टेक्नोलॉजी क्या है? क्या लगता है आपको, लेफ्ट वाला साइंस है या राइट वाला साइंस है? आप ऐसे करके भी जवाब दे सकते हैं, the left is science and the right is tech, या left is tech and the right is science. देखिए बहुत सीधी सी बात है, left has to be science and right has to be technology, क्योंकि इसमें आपने एक सवाल पूछा है जिसका ज्ञान के माध्यम से जवाब दिया जाएगा, तो ये तो साइंस ही हो सकता है। इसमें आप एक टूल बना के स्टडी करना चाहते हैं पानी, तो ये टेक्नोलॉजी ही हो सकता है। आगे बात समझ में? यस और no? How to capture carbon and store it away, ये साइंस होगा कि technology? And what amount of carbon exist in the atmosphere today, ये साइंस होगा कि टेक्नोलॉजी? आपको दोनों सवाल समझ में आ गए? जिस दिन आपने इस तरह से चीजों को देखना शुरू कर दिया, आपको विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बीच का अंतर जो है समझ में आ जाएगा। अब आप बहुत अच्छे से समझ ही चुके हैं कि ये टेक्नोलॉजी का सवाल है और ये साइंस का सवाल है।
अब आ रहा है आपको प्रोसेस समझ में? वेरी गुड एक और कर लेते हैं। मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि what is a vaccine, एक टीका होता क्या है, और फिर मैं आपसे पूछूं how to build a vaccine, एक टीके को निर्मित कैसे किया जाता है। आप क्या बोलेंगे भैया, लेफ्ट वाला साइंस है कि क्या है? तो टीका क्या है, ये तो साइंटिफिक सवाल है, और टीका कैसे बनाए गए ये टेक्नोलॉजिकल सवाल है। अब आते हैं साइंटिफिक मेथड पर, एक वैज्ञानिक प्रक्रिया। ठीक है, अब मैं आपसे पूछता हूं कि साइंटिफिक मेथड क्या होता है। यह एक बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन है, क्योंकि वैज्ञानिक सोच विकसित करो ऐसा हर टीचर आपको बोलता ही बोलता है, लेकिन एक साइंटिफिक मेथड दरअसल होता क्या है जरा उसको भी देखते हैं। मार्गरेट द हीर की बनाई हुई यह इलस्ट्रेशन सीरीज वर्ल्ड फेमस है, जिसमें साइंस की प्रोसेस को उन्होंने समझाने की कोशिश की है। साइंटिफिक मेथड में सबसे पहले आता है सवाल। तो भाई ऐसा है कि समाज में अगर सवाल पूछने की आजादी है और खुलकर बिना डरे सवाल पूछने की आजादी है, तो ऐसा समाज साइंटिफिक मेथड की इज्जत करना सीखेगा। लेकिन जिस समाज में सवाल पूछने पर दंडित किया जाए, उस समाज में साइंटिफिक मेथड की तो मौत पैदा होने से पहले ही हो जाएगी। यह बहुत सीधी सी बात है और यह पिछले 500 सालों में दुनिया में बहुत स्पष्ट रूप से देखा गया है। उसके बाद आता है रिसर्च कि भाई हमें ऑलरेडी क्या पता है। उसके बाद एक हाइपोथेसिस बनती है। उसके बाद कई लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं, स्टडी करते हैं, फैक्ट ऑब्जर्वेशन को जोड़ के देखते हैं और फिर हर चीज का एनालिसिस होके कंक्लूजन निकलता है। अब अगर रिजल्ट अलग आ गया जो सोचा था, तो फिर से पूरी प्रोसेस रिपीट करो, और अगर रिजल्ट वही आ गया जो इनिशियली हाइपोथेसाइज किया था, तो एक पेपर पब्लिश करके अपनी रिसर्च फाइंडिंग को दुनिया को बताओ। ये साइंटिफिक मेथड है and it is open to question by anybody and everybody. Ask a question, research, hypothesize, experiment, analyse and then repeat the cycle if need be and conclude. Scientific method एक स्टैंडर्डाइज तरीका होता है ऑब्जर्वेशन करने का, डेटा गैदर करने का, थ्योरी बनाने का, टे-, प्रेडिक्शन टेस्ट करने का और रिजल्ट्स इंटरप्रेट करने का। रिसर्चर्स बिना एविडेंस के थ्योरी बनाते नहीं हैं और उनके रिसर्च रिजल्ट्स को कोई दूसरा रिप्रोड्यूस कर पाए ये जरूरी है। विज्ञान का मजा यही है। मैंने आपसे जब चार्ल्स डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन की बात की थी तो चार्ल्स डार्विन ये नहीं कहते हैं कि ये मैंने बोल दिया है और ये फाइनल है, जो सवाल पूछेगा मैं उसको डंडे से कूटूंगा।
सवाल पूछो जी भर के, लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया चार्ल्स डार्विन का, but Darwin had the last laugh because we now know that he was an out and out genius and he was able to study and predict things which are not visible with eyes. You cannot see evolution. It has happened over crores of years, and so you have to only make theories based on what is visible today, which is a very, very tough thing. But he did it. You can question it. आप कह सकते हो चार्ल्स डार्विन झूठा था, सब झूठ बोला, बढ़िया, आपकी थ्योरी बताओ, अब हम उसको टेस्ट करेंगे। और अगर वो थ्योरी बिल्कुल साफ है कि आप बकवास कर रहे हो तो आपकी थ्योरी खत्म हो जाएगी, अगली थ्योरी आ जाएगी या डार्विन की थ्योरी वापस आ जाएगी। ये जो प्रोसेस है साइंटिफिक मेथड की, आधुनिक सभ्यता इस प्रोसेस पे टिकी हुई है। बात समझ में आई आपको? और इसमें रिस्पेक्ट जैसी कोई चीज का कोई स्थान ही नहीं होता है। रिस्पेक्ट केवल ज्ञान को मिलता है यहां। आपकी उम्र को, आपके अनुभव को, आप कितने बड़े सेठ हो या आप कितने बड़े प्रोफेसर या वाइस चांसलर हो, ठेंगा, या उस चीज की कोई वैल्यू नहीं है। यहां वैल्यू है आपने जो थ्योरी दी, क्या उसको दुनिया की दस अलग-अलग लैब्स में या दस अलग-अलग माइंड्स में इंडिपेंडेंटली वेरीफाई किया जा सकता है, और किया जा सकता है तो you are the boss, otherwise हटा सावन की घटा, निकल आगे। ये साइंस की ताकत है कि साइंस में रिस्पेक्ट की कोई जगह नहीं है, यहां सिर्फ ज्ञान और करेक्टनेस की जगह है। कोविड के दौरान जब वैक्सीन्स का डेवलपमेंट हो रहा था, इन सब चीजों पर बहुत चर्चा होती थी। अब तो ये चीजें पुरानी पड़ गई, कोई इसके बारे में ज्यादा इंटरेस्ट लेता नहीं है। और हमारे एंसेस्टर्स एकदम शुरुआती दौर से एफर्ट लगा लगा के लगा लगा के यहां तक पहुंचे हैं हम। बहुत सारे टर्म्स यहां आपको दिखाई दे रहे हैं। किस प्रकार से एक ओरिजिनल थिंकिंग होती है, उससे कॉन्शियस अंडरस्टैंडिंग आती है, साइंटिफिक फॉर्मुलेशन बनते हैं, बेसिक इंजीनियरिंग आती है, टेक्नोलॉजी फॉर्मुलाइजेशन होता है। ये सारी चीजें जो हैं ये मोटे तौर पर बीसवीं इक्कीसवीं सदी की बातें हैं। आजकल तो ग्लोबल साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया है कि कोई एक प्रोडक्ट बनता है या कोई एक साइंटिफिक थ्योरी तय होती है तो उसका पूरा प्रोडक्टाइजेशन करके पूरी दुनिया में कमर्शियलाइजेशन करके बेच दिया जाता है। Branches, debate and origin of science. आइए अब एक छोटा सा चैप्टर इसके ऊपर कर लेते हैं और उसके बाद साइंटिफिक टेम्परामेंट में आपको समझाऊंगा और कैसे कुछ देश बहुत आगे निकल गए और उसका क्या कारण रहा। और उसके बाद आज का सबसे शानदार, सबसे खूबसूरत, सबसे प्यारा chapter the structure of it all. इसमें हम क्या करेंगे, पिछले 500 से 600 सालों में विज्ञान इतना तेजी से आगे कैसे निकल गया, मतलब ये कैसे हो गया, बारीकी से बताऊंगा 24 पन्नों में। एक एक बड़े वैज्ञानिक की हम बात करेंगे, एक एक बड़ी थ्योरी की हम बात करेंगे और जैसा कहते हैं बल्ले बल्ले हो जाएगा, आनंद परमानंद की स्थिति हो जाएगी। चलिए फिलहाल आनंद परमानंद में 10 मिनट का समय है, branches, debate and origin of science पे बात करते हैं।
ये एक बड़ा पॉपुलर इंटरनेट चार्ट है जो बड़ा यूजफुल है, तो मैं ले आया हूं। अगर मैं ह्यूमन की स्केल को डायमीटर इन मीटर्स में लूं वन, तो अर्थ ten to the power seven के आसपास होगी, solar system ten to the power thirteen, Milky Way ten to the power twenty, visible universe ten to the power twenty six. ये स्केल है और उसके आगे हो सकता है पैरेलल यूनिवर्सेस भी, हमें पता नहीं है। हमारे शरीर के cell ten to the power minus five, atom ten to the power minus ten, और एटम को बनाने वाले fundamental particles ten to the power minus fourteen metre की साइज पे होते हैं। ये स्केल है, ये फिजिकल स्केल है ह्यूमन के ऊपर और ह्यूमन के नीचे। और हमारे माइंड का, हमारे ब्रेन का, ब्रेन और माइंड का फर्क ये होता है कि mind is what the brain does. Brain physical है, माइंड मेटाफिजिकल है। ब्रेन का जो काम है वो माइंड है, और ये बहुत बड़ा रिसर्च का टॉपिक है एक्चुअली। तो हमारा जो ब्रेन है उसकी खूबी यह है कि वो ये वाली स्केल्स को भी कंटेम्पलेट कर रहा है और वो ये वाली स्केल्स को भी कंटेम्पलेट कर रहा है। तो ये भी और ये भी, मतलब फ्रॉम इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी हम दोनों तरफ की स्केलों में घूम रहे हैं हमारे दिमाग में, और ये हमारे दिमाग की बहुत बड़ी ताकत है कि हम दोनों तरफ की स्केलों की बात कर रहे हैं। एनीवे, अब ब्रांचेस ऑफ साइंस देखते हैं। जब हम अर्थ और उसके आगे के लेवल की बात करते हैं तो अर्थ एंड स्पेस, इसमें एस्ट्रोनॉमी आ गया, जियो साइंस आ गया। जब हम ह्यूमन स्केल की बात करते हैं तो उसमें सोशल साइंसेस आ गए, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी एक्सेट्रा। जब हम सेल्यूलर लेवल पर चले जाते हैं तो वो लाइफ साइंसेस हो जाते हैं, functional biology, cellular biology etcetera. जब हम एटम्स और इत्यादि की बात करते हैं तो वो फिजिकल साइंसेस हो जाते हैं, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स। और जो एब्स्ट्रैक्शंस हैं वो मैथमेटिक्स और लॉजिक हो जाते हैं। ये आपस में जुड़े हुए भी हैं सब। कई वैज्ञानिक हैं वो मल्टी डिसिप्लिनरी वैज्ञानिक होते हैं। तो hierarchy of science, branches of science और स्केल ऑफ द यूनिवर्स, हमने ये तीनों चीजें देख ली। आ गया समझ में दोस्तों? आजकल जो करियर्स बड़े पॉपुलर माने जाते हैं, science, technology, engineering and mathematics, इन चारों में करियर बनाओ तो ऐसा कहते हैं कि बहुत अच्छा करियर बनता है। हालांकि ये जरूरी नहीं है, ह्यूमैनिटीज अपने आप में बहुत बढ़िया करियर फील्ड है, लेकिन क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एज है तो लोगों का ऐसा मानना है कि साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ्स अगर करोगे तो लाइफ सेट हो जाएगी। भारत का सबसे बड़ा झूठ भी वही है, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में बच्चों को जो बोला जाता है, सभी ने बोला, हमने भी अपने बच्चों को बोला, आपके माँ बाप ने भी आपको बोला ही है, बेटा बस एक बार मेहनत कर ले, एक बार ये आईआईटी निकाल ले, नीट निकाल ले, जिंदगी भर का आराम है। फिर बच्चा उसके हर एक साल बाद बोलता है कि आईआईटी नीट निकाल के तो मेहनत हर साल बढ़ती जा रही है, जिंदगी भर का आराम कहाँ है, मैं तो ढूंढ ही रहा हूँ, वो जिंदगी खत्म हो रही है। एनीवे, ये तो मजाक था, लेकिन मोटे तौर पर बात यह है कि स्टेम करियर्स होते हैं। साइंटिफिक डिबेट में साइंस वर्सेस फेथ की डिबेट हिस्टोरिकल रही है, नया कुछ नहीं है। दुनिया भर की अलग-अलग सभ्यताओं ने अलग-अलग समय पर अपनी-अपनी जरूरतों के हिसाब से विज्ञान को पैदा किया, विज्ञान को आगे बढ़ाया। सिंधु घाटी सभ्यता जो आज से 5000 साल पहले साउथ एशिया की सबसे बड़ी सभ्यता थी, the biggest river valley civilization ever in the world, 1000 से ज्यादा शहर मिले, शहर गाँव नहीं, 90 डिग्री पे सड़कें थी। और सिंधु घाटी सभ्यता के हम वंशज जितने भी साउथ एशिया के लोग हैं, हिंदुस्तान पाकिस्तान के, उन्हीं के बच्चे हैं अल्टीमेटली। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी वो एक कमर्शियल सिविलाइजेशन थी, बड़ी पीसफुल सिविलाइजेशन थी, शहर बनाती थी, पकी मिट्टी के घर होते थे, 90 डिग्री पे सड़कें होती थी, ड्रेनेज सिस्टम होते थे, टॉयलेट्स घरों के अंदर होते थे, सीटेड टॉयलेट्स भी थे, फ्लश टॉयलेट जिसको आज हम वेस्टर्न सीट बोलते हैं, जी हाँ। और वेट्स एंड मेजरमेंट का पूरा इवॉल्व्ड सिस्टम था, क्योंकि वो एक ट्रेडिंग सिविलाइजेशन थी, कमर्शियल सिविलाइजेशन थी। उसके अलावा सील्स थी, मोहरें थी और एक पूरी पिक्टोरियल लैंग्वेज थी जिसको आज तक कोई भी डेसिफर कर ही नहीं पाया है। तो कहीं ना कहीं एक साइंटिफिक थिंकिंग तो रही ही होगी। अपनी छोटी-छोटी नौकाओं में अरेबियन सी पार करके मिडिल ईस्ट में जाके वो लोग व्यापार भी करते थे, क्योंकि वहाँ उनकी ग्रेव्स मिली हैं और उनके सामान मिले हैं तो वो वहाँ जाते ही थे। तो हर सभ्यता ने अपने अपने हिसाब से कंट्रीब्यूशन किया है। सिंधु घाटी का मैं पूरा का पूरा आपको डिटेल में पढ़ाऊँगा सोलहवें मॉड्यूल में, एंशिएंट इंडिया पूरा लेक्चर एक उसके ऊपर, मजा आ जाएगा। एंशिएंट इंडिया का मॉड्यूल तो हमारा ऐसा खतरनाक मॉड्यूल है कि पूछो मत, बहुत शानदार मॉड्यूल है। तो ये सब आपकी जनरल लर्निंग की उसी ऑथर की बनाई हुई है, खूबसूरत एनिमेशंस हैं। जितना ज्यादा हम बच्चों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ाएँगे और सवाल पूछने की आजादी देंगे, उतनी हमारी सभ्यता विज्ञान और प्रौद्योगिकी में आगे बढ़ेगी और दकियानूसी पने को पीछे छोड़ेगी। और जितना हम ये कम करेंगे उतने हम दकियानूसी बनते जाएँगे और फिर हम सिर्फ एक कंज्यूमिंग नेशन बन के रह जाएँगे, प्रोड्यूसर नेशन हम बन ही नहीं पाएँगे। अब आते हैं हमारे संविधान की तरफ। हालाँकि वो मॉड्यूल तो हमारा पहला वाला मॉड्यूल था, लेकिन साइंटिफिक टेम्परामेंट आज हमें पढ़ लेना चाहिए। आर्टिकल 51 ए जब ऐड हुआ था हमारे संविधान में, तो उसमें जो 11 फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड हुई थी, उसमें ड्यूटी टेम्परामेंट की जो थी to develop the scientific temper, तो साइंटिफिक टेम्पर यानी वैज्ञानिक सोच होती क्या है? Application of logic, no blind belief, questioning and suspecting, arguing, analysing and applying mind, allowing dissent, difference of opinion.
बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि अगर आज भारतीयों का साइंटिफिक टेम्परामेंट के पैमाने पे टेस्ट ले लिया जाए, 100 में से 90 लोग पहली टेस्ट में ही फेल हो जाएँगे। It is very sad that India, which has been the land where so much of science has evolved, people have become extremely superstitious and they can believe anything which is unscientific. And in fact, they tend to believe that far more than scientific thing, which is sad, which is very sad. उसके अलावा हमारी यूनिवर्सिटीज और हमारे स्कूल्स अनफॉर्चुनेटली ऐसी जगह बन गए हैं कि जहाँ ओरिजिनल थिंकिंग रखने वाले, फ्री थिंकिंग रखने वाले, डिसेंट करने वाले, सवाल पूछने वाले, इनके लिए अब जगह बची नहीं है ज्यादा। इसका सीधा असर क्वालिटी ऑफ रिसर्च पर आएगा, जिसका असर हमारे देश के भविष्य पर आएगा। तो these are choices we are making for which the full price has to be paid by us only, no one else will do it. तो यह है साइंटिफिक टेम्परामेंट की कहानी। तो एग्जाम में अगर कोई पूछ ले तो आर्टिकल 51 ए चैप्टर 4 है और उसकी परिभाषा मैंने दे दी है। एक बार कमेंट हेड में समझा देना कि तुम क्या समझे, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का मतलब क्या होता है। विकसित और विकासशील देशों के बीच पिछले 50 सालों का फर्क जब आप रिसर्च और डेवलपमेंट पे सरकारों के द्वारा किए गए निवेश का अध्ययन करते हैं, ये मैं भारत सरकार की डेटा लेकर आया हूँ जिसको आप आराम से बाद में पढ़ सकते हैं, तो आपको समझ में आता है। विकासशील देशों में research and development as a percentage of GDP बहुत कम होता है, विकसित देशों में यह बहुत ज्यादा होता है। बिना उस परसेंटेज को बढ़ाए साइंस और टेक्नोलॉजी में आगे निकल पाना बहुत मुश्किल है। और हम एक साल दो साल की बात नहीं कर रहे हैं, हम 20 साल, 30 साल, 40 साल की बात कर रहे हैं। समझ में आया आपको? चलिए, तो अब हम कुछ स्पेसिफिक चीजों पे बात करेंगे, the structure of it all. क्या हो गया पिछले 500 सालों में ऐसा कि आज हम यहाँ बैठ के मंगल पे कॉलोनी बनाएँगे की बातें कॉन्फिडेंस से कर रहे हैं, लोग हंस नहीं रहे हैं, लोग समझ गए कि ये हो सकता है। तो यार ये तो बहुत बड़ी क्रांति है ना। बिल्कुल है। चलिए समझते हैं the structure of it all. इस चैप्टर में आधुनिक मानव की वैज्ञानिक तरक्की का मैं पूरा खाका खींचने वाला हूँ। आपको बहुत मजा आएगा और सारे फंडे क्लियर हो जाएँगे एक झटके में। याद रखना ये सब एग्जाम ओरिएंटेड ही है, मैं प्योरली एग्जाम के लिए पढ़ा रहा हूँ इस, इस कोर्स में, लेकिन साथ ही साथ आपका इंटेलेक्ट बिल्ड हो तो ये सोने पे सुहागा है। 24 पन्ने हमें कवर करने हैं, हर चीज का हिंदी आपको इस कोर्स में मिलता ही है जैसा आप देख रहे हैं। Can I begin? सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन अगर हम देखें तो मैजिक ऑफ फिजिक्स का, जो कि एक foundation of matter and energy है, रहा है। आधुनिक सभ्यता के बहुत सारे equipments, laser beam, transistor, computer, internet, world wide web, TV, radio, radar, microwave, MRI, PET scan, X-rays, ये सब फिजिक्स की वजह से ही बने हैं।
अलग अलग फिजिसिस्ट ने जो साइंस ढूंढ के निकाला वो टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट हुआ। फिजिक्स तो एक्चुअली पूरे यूनिवर्स को समझाने की कोशिश करता है और अ थ्योरी ऑफ एवरीथिंग बनाने की कोशिशें अभी भी जारी हैं, लेकिन सफल नहीं हो पाई हैं। थ्योरी ऑफ एवरीथिंग एक सिंगल सिद्धांत होगा, यूनिफाइड फील्ड थ्योरी, जिसमें पूरे ब्रह्मांड का ढांचा एक थ्योरी में कैप्चर हो जाएगा, एक फॉर्मूले में आ जाएगा। उसमें फंडामेंटल पार्टिकल्स की पूरी रेंज कैप्चर हो चुकी होगी, चारों फंडामेंटल फोर्सेस कवर हो जाएँगे। आज जो फिजिक्स जिन दो पिलर्स पे खड़ा है, मैंने अभी पावर ऑफ टेन का जो सेशन लिया था उसमें मैंने इकोनॉमिक्स पत्रिका का तीन पन्ने का भीम का लेख कवर किया, स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स को, जो लेटेस्ट चुनौतियाँ मिल रही हैं कुछ नए रिजल्ट्स की वजह से लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर से जो आए हैं। आज का जो आधुनिक भौतिकी है वो दो पिलर्स पे खड़ा है, एक है स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स और एक है Einstein general theory of relativity. तो क्या है ये दो पिलर्स? देखिए, जो पहला पिलर है स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स, वो है फंडामेंटल पार्टिकल्स की पूरी लिस्ट कि यूनिवर्स में कौन-कौन से फंडामेंटल पार्टिकल हैं, उनका आपस में रिश्ता क्या है, चार्ज क्या है, मास क्या है, ये वो ये वो, लेकिन वो इतना एलिगेंट ढांचा नहीं बन पाया है। तो वैज्ञानिक उसमें बहुत सारी मिसिंग लिंक्स ढूंढ रहे हैं और उस स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स में यूनिवर्स के चार फोर्सेस में से केवल तीन ही एक्सप्लेन हो पा रहे हैं। ग्रेविटी जो चौथा फोर्स है वो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से एक्सप्लेन हो पाता है, standard model of particle physics से नहीं हो पाता है। इससे हो पाते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, फोटॉन वाले, strong nuclear force, weak nuclear, ये उससे होता है, लेकिन ग्रेविटी नहीं होती। तो दो पिलर की जरूरत पड़ रही है। समझ में आ गया आपको? ये एकदम बेसिक चीजें पढ़ा रहा हूँ मैं। आजकल एग्जाम में डेफिनेशंस पूछ लेते हैं, टर्म देके कि ये किस फील्ड से पूछ लेते हैं, तो मालूम तो होना ही चाहिए। थ्योरी ऑफ एवरीथिंग में वैज्ञानिकों की एक, एक सपना है कि भाई E equal to M C square जैसी एलिगेंट एक फॉर्मूला हमें मिले। अब आप देखिए E equal to M C square कितना बड़ा जादुई फॉर्मूला है। पूरे न्यूक्लियर बॉम्ब्स इस फॉर्मूले से तैयार हो गए, फिशन बॉम्ब्स हो या फ्यूजन बॉम्ब्स हो, इतनी खतरनाक टेक्नोलॉजी एक इतने सिंपल फॉर्मूले पे टिकी हुई है, कितनी बड़ी बात है। एनीवे, साइंस फिक्शन आज से सौ साल पहले जो फिक्शन लगता था आज वो सच्चाई बन गई है। आर्थर सी क्लार्क ने बहुत अच्छे से बोला था, साइंस फिक्शन ऑथर थे, any sufficiently advanced technology is indistinguishable from divinity. कोई भी पर्याप्त रूप से प्रोन्नत तकनीक देवत्व से अलग नहीं होती। देखिए, हमारे दादा दादी परदादा परदादी जो आज से सौ साल पहले रहे होंगे, अगर हम आज उनको जिंदा करके हमारे यहाँ बिठा दें, इस चलती क्लास में बिठा दें और उनका हाथ में मोबाइल दे दें और उनको सिर्फ दस मिनट ये सब देखने दें, वो तो बहुत चक्के होके बेहोश हो जाएँगे।
कि ये क्या चल क्या रहा है, ये क्या है, क्योंकि ये कुछ भी नहीं था सौ साल पहले। And to be able to talk to someone and see their picture in live, real time, talk, sound, तो थिंकेबल ही नहीं था ना। मतलब ये सब तो ऐसा था कि ये तो भगवान ही कर सकते हैं। अब आज तो थ्री डी होलोग्राम आ गए, कई नेता थ्री डी होलोग्राम से अपनी पूरी पूरी सभाएँ कर रहे हैं। वो प्रकट होते हैं, वो अंतर्ध्यान हो जाते, भगवान ही बन गया इंसान। तो कोई बहुत दूर के कबीले वाले को अगर लाके ऐसा दिखाओगे तो वो तो भगवान ही समझ बैठेगा उसको। यही आर्थर सी क्लार्क ने कहा था। तो आज से पचास साल बाद जो टेक्नोलॉजीज होंगी ना, आप और हम उनको देख के भौचक्के रह जाएँगे। तो ये पिछले सौ सालों में हुआ है। निश्चित तौर पर आज से एक हजार साल बाद की दुनिया आप और हम कल्पना तक नहीं कर सकते, गारंटी है। विज्ञान ने और विज्ञान के अभाव ने बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ जितवा दी और हरवा दी। आइजैक न्यूटन और गैलीलियो ने ब्रह्मांड के बारे में बहुत कुछ ढूंढ के निकाला और बहुत सारे सुपरस्टिशंस को खत्म भी किया। गैलीलियो ने उसकी पूरी पूरी सजा भी चुकाई जब चर्च ने उनको दंडित कर दिया यह बताने के लिए कि दुनिया सूर्य के आसपास घूम रही है, पृथ्वी के आसपास नहीं। The solar system is heliocentric and not geocentric, thereby making man far less important in the scheme of things than what the church originally had claimed. And hence Galileo Galilei barely escaped getting killed in the Inquisition. तो वैज्ञानिकों की तो हर समाज में पिटाई हुई है और जान भी गई है। यहाँ एक बहुत मजेदार कहानी आपको बताते हैं और वो कहानी है हेलीज कॉमेट की। ये रहा हेली का कॉमेट, एक वैज्ञानिक हेली के नाम पे, लेकिन ये कहानी कुछ और है, मैं आपको बताऊँगा, आप यकीन नहीं करोगे कि भाई साहब ये क्या कहानी बता दी आपने। हेलीज कॉमेट की कहानी बताने से पहले मैं आपको एरिस्टोटल के पास ले चलता हूँ। दो ढाई हजार साल पहले एरिस्टोटल ने भी बहुत बेसिक बेसिक सवाल पूछे थे। पहला सवाल यह था कि कोई भी ऑब्जेक्ट पृथ्वी की तरफ क्यों गिरता है? भाई ग्रेविटी एज अ फोर्स तो पता ही नहीं था ना किसी को। अब मैं लेटेस्ट रिलेटिविटी और फैब्रिक ऑफ स्पेस टाइम वाले कॉन्सेप्ट पे अभी नहीं जाऊँगा क्योंकि उसमें तो ग्रेविटी होती नहीं है। Curvature of space time is what gives the effect of gravity, उसको अभी छोड़ दो, नहीं तो फालतू कंफ्यूज ही होंगे। तो ग्रेविटी एज अ फोर्स तो पता ही नहीं था किसी को। कितना अजीब लगता है ना सुन के। अरे भैया, अगर मैं आपको अभी ये बताऊँ कि दो सौ ढाई सौ साल पहले लोगों को यही नहीं पता था कि बीमारी होने के पीछे बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगस, जर्म्स जिम्मेदार होते हैं।
बीमारियाँ क्यों होती हैं, इसकी लिस्टिंग कि ये इस बैक्टीरिया से, इस वायरस से, ये किसी को पता ही नहीं थी। जर्म थ्योरी को आके अभी सिर्फ कुछ सौ साल हुए हैं। The germ theory of disease had to be properly discovered by some scientist. Till then all treatments were based on some other hypothesis. आप सोचो जर्म थ्योरी के पहले ट्रीटमेंट कुछ और सोच के ही होते थे, अब लोग कितने तो मर जाते होंगे यार उसमें। एरिस्टोटल ने दो सवाल पूछे, ऑब्जेक्ट पृथ्वी की तरफ क्यों गिरते हैं, उसका जवाब उसने दिया they yearn to be with earth, उनकी ये चाहत है कि वो पृथ्वी के साथ रहें। फिल्मी आदमी था अरस्तु यार। और कोई ऑब्जेक्ट चलता है किसी स्पीड पे तो वो धीरे धीरे स्लो क्यों हो जाता है? वो थक जाता है। बहुत बॉलीवुड स्टाइल वाला आदमी था अरस्तु, लेकिन माफ कर देते हैं, ढाई हजार साल पहले कहां इतनी टेक्नोलॉजी थी। आज भी कई लोगों से पूछ लो आप हिंदुस्तान के दो सवाल तो शायद वो भी यही जवाब दे, इसलिए माफ किया। तो प्यारे दोस्तों, अभी न्यूटन और ग्रेविटी आना बाकी थी और उसमें equations of motion, laws of motion आने बाकी थे, लेकिन एरिस्टोटल ने जो कहा न्यूटन ने उसको निगेट कर दिया बहुत जल्दी, थोड़े समय बाद। इस पे हम दो मिनट में आते हैं। हेलीज कॉमेट 1066 एडी में आ गया था और ब्रिटिश आकाश में, पूरी दुनिया के आकाश में ही दिखा होगा, लेकिन ब्रिटेन में इसने तबाही मचा दी। जब ये हेली का धूमकेतु कॉमेट आकाश से गुजरा है, लंबी चौड़ी उसकी पूंछ, अब तो हमें पता है सोलर विंड की वजह से इवेपोरेट होता है आइस से, तो वो सब वोलेटाइल जो है पूंछ बन जाते हैं, और जब उल्टी दिशा में सूरज से दूर जाता है तो पूंछ खत्म भी हो जाती है। उस समय हेस्टिंग्स की बैटलफील्ड के ऊपर से जब ये गुजरा तो किंग हैरोल्ड के सिपाही बहुत डर गए और नॉर्मंडी के एक युवा ने इंग्लैंड में उस युद्ध को जीत लिया बैटल ऑफ हेस्टिंग्स में, और आज की आधुनिक ब्रिटिश मोनार्की की नींव रखी, William the Conqueror. William the Conqueror battle of Hastings को जीता क्योंकि किंग हेरोल्ड के सैनिक धूमकेतु को भगवान का इशारा कि हमारा राजा बेकार है मानकर, और वो पूरी डायनेस्टी खत्म होके एक नई डायनेस्टी धूमकेतु क्रिएट करवा। वो हेलीज कॉमेट को पता भी नहीं होगा मैंने पीछे क्या क्या कांड कर दिया पृथ्वी पे, उसको पकड़ के बताओ किसी दिन। अब ये आया कहां से था और ये चला कहां गया? और ये तो हर कुछ सालों के बाद आ जाता था, 1682 में वापस आ गया। लेकिन 1682 आते आते ब्रिटेन के लोगों के सवाल बदल गए थे। पहले जो इसको भगवान का इशारा मान के सरेंडर कर दिए थे, अब वो साइंटिफिक सिग्नल्स पूछना शुरू कर गए थे कि ये क्या है, ये कहां से आता है, कौन हमें समझाएगा, क्या इसका वाकई कोई प्रभाव होता है पृथ्वी पर, इत्यादि।
थ्री इडियट्स फिल्म का गाना एकदम फिट बैठता है इसके ऊपर। कहां से आया था वो? आइजैक न्यूटन तेईस साल का था जब उसने ग्रेविटेशन को डिस्कवर किया था, और उसके सवाल भी वही थे कि अगर एप्पल गिर सकता है तो क्या मून भी गिर ही रहा है? बड़ा गिरा हुआ चांद है। और आइजैक न्यूटन ने जो जवाब ढूंढ के निकाला वो जवाब था यस, चांद भी गिर रहा है। सेब गिर रहा है तो चांद भी गिर रहा है। अब चांद गिर कहां रहा है? चांद तो गोल गोल घूम रहा है। आइजैक न्यूटन ने यह समझाया that the moon is also in free fall, just like an apple is in free fall, the moon is also in free fall. How? Actually, the moon is falling toward the earth, but it has a certain forward motion which balances it, and so it doesn't fall. But the next second it again falls, but the speed takes it forward. And this is how all satellites are designed and launched also. They are always in free fall, falling toward the earth, but their speed doesn't allow them to come down. It is only when the speed slows that things change, or the friction grows that things change. ये सैटेलाइट की पूरी अलग कहानी ही है एक। तो ये एक बहुत बड़ी इंसाइट थी कि the moon is in free fall just like an apple and the moon is falling toward the earth, और वो एक वेलोसिटी के साथ गोल गोल घूम रहा है, इसलिए वो नीचे नहीं गिर पा रहा है, और एक फोर्स ऑफ ग्रेविटी उसको खींच तो रही है। यहां से ये विचार पैदा हुआ। अब फोर्स ऑफ ग्रेविटी दिखता नहीं है ना, इसलिए ऐसे सारे वैज्ञानिक जो इनविजिबल चीजों पे थ्योरी बनाते हैं वो वाकई में महान होते हैं। जो चीजें आंखों से दिख रही है और उस पर थ्योरी बनाओ वो तो फिर भी थोड़ा रिलेटिवली इजी काम शायद होता होगा, लेकिन things which are not visible it requires sheer genius to actually identify them. एक मोटे लेवल पर तो हम ये कर सकते हैं। न्यूटन ने जब इस चीज के लिए मैथमेटिक्स बनाने की कोशिश की तो सोलहवीं सदी के मैथ्स ने उसकी मदद नहीं की, तो तेईस साल के न्यूटन ने कैलकुलस नामक मैथमेटिकल ब्रांच का इन्वेंशन कर दिया। अब आप सोचिए, न्यूटन ने कैलकुलस बनाया क्योंकि उसको अपनी थ्योरी ऑफ ग्रेविटी के कैलकुलेशंस करने थे। यहां कैलकुलस पढ़ने में लोगों के पसीने निकल रहे हैं और वो आदमी कैलकुलस बना रहा है क्योंकि उसकी थ्योरी को उसको फिट करना है। क्या चल रहा है इस दुनिया में यार, क्या चल क्या रहा है इस दुनिया में? आपको समझ में आ गया? तो ऐसे हुआ कैलकुलस का जन्म। उसी समय एक दूसरा वैज्ञानिक था एडमंड हेली, जो इस कॉमेट की बात कर रहा था, और आइजैक न्यूटन की प्रसिद्धि उसके कान तक पहुंची तो वो कैम्ब्रिज जाके न्यूटन से मिला। ये न्यूटन साहब के रिसर्च के कुछ इलस्ट्रेशंस हैं। जब वो न्यूटन से मिला तो न्यूटन ने कहा कि भाई that comet is moving at a perfect ellipse, it is moving in an inverse square force field. I have tracked it using my reflecting telescope and the path of the comet conforms to my mathematics exactly. ये तो भौचक्का कर देने वाली बात थी। हेली के होश उड़ गए और उसने कहा कि आपने जो कुछ लिखा है मुझे बता दीजिए, मैं पूरी किताब छापूँगा आपकी। और वहाँ से इतिहास की एक महान वैज्ञानिक किताब प्रिंसिपिया मैथमेटिका पब्लिश होती है। ये रही प्रिंसिपिया मैथमेटिका, एडमंड हेली ने छापी थी और इसके ऑथर थे आइजैक न्यूटन। ये उसके कुछ अंश हैं प्रिंसिपिया मैथमेटिका के। 400 साल पहले ये काम हुआ था, अब बताइए। तो ये विज्ञान को आगे बढ़ाने के बड़े-बड़े जो जंप्स थे वो ये थे प्यारे दोस्तों। और ये जो फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन सारे ढूंढ के निकाले गए, ये हर चीज को कंट्रोल करते हैं। Cannon balls, rockets, pebbles, anything that moves etcetera. तो कैलकुलस आ गया था, लॉज ऑफ मोशन आ गए थे, ग्रेविटी की थ्योरी सबसे बड़ी बात 21वीं सदी में आज जब इलॉन मस्क कोई स्पेस प्रोब लॉन्च करता है तो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटी ही यूज करता है। आइंस्टाइन के इक्वेशन यूज नहीं होते हैं, क्योंकि वो तो सिर्फ तभी यूज होते हैं जब जो बॉडी है वो लाइट की स्पीड के एक फ्रैक्शन पे पहुँच जाए। तब तक Newtonian equations are perfectly fit, but when a body moves at 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 the speed of light, then Newton's mechanics breaks down and Einsteinian equations have to come into picture. लेकिन हम आज तक ऐसा कोई ऑब्जेक्ट तो बना ही नहीं पाए ना जो लाइट की स्पीड पे चले, उसके पॉइंट वन पे चले, इसलिए हमारा काम न्यूटन की थ्योरी से हो जाता है। आपको बात समझ में आ गई? और ये इतनी प्रिसाइज थ्योरीज हैं कि उनके माध्यम से वोయేजर 1, वोయేजर 2 जैसे क्राफ्ट बने जो आज सोलर सिस्टम के बाहर निकल गए। तो ये है सारी कहानी। I hope this is very very clear. अब आते हैं लॉज ऑफ मोशन पर। तो आज हमारा एस एन टी का ओरिएंटेशन चल रहा है, ठीक है। 15 लेक्चर का मॉड्यूल है, उसमें आधा आधा हम साइंस टेक और आधा एनवायरमेंट पे देंगे। काफी इंटेंस लेक्चर्स हैं, प्यारे प्यारे लेक्चर्स आपके लिए बनाए, स्टडी मटेरियल बहुत दूँगा। और आज का पहला लेक्चर आपको एक जनरल इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए है। आपके अंदर से भी थोड़ी इच्छा होनी चाहिए विज्ञान प्रौद्योगिकी को सीखना है तो आपको और मजा आएगा इसमें, इसलिए थोड़ा सा जोश आपकी तरफ से भी रखो। लेक्चर अच्छा लग रहा है कि नहीं? अब हम लॉज ऑफ मोशन की बात करते हैं। जैसा मैंने कहा था, गति के नियम, सिद्धांत और उनके समीकरण। तो जब हम लॉज ऑफ मोशन पर आते हैं प्यारे दोस्तों, तो फर्स्ट लॉ क्या कहता है? गति का जो पहला नियम है वो क्या कहता है बताइए?
अब आप एरिस्टोटल को याद कीजिएगा, जो मजेदार बात उन्होंने कही थी, मैंने कहा था ना बड़ा फिल्मी आदमी लग रहा है यार भैया ये। So the first law of motion tells us that objects in motion will stay in motion always unless there is an outside force. समझ में आ गया? एरिस्टोटल ने कुछ अलग कहा था कि objects in motion will stop because they will get tired. Newton ने कहा they will never stop, they will be in motion forever unless, unless, unless there is an outside force. तो भैया वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट तो सोलर सिस्टम छोड़ के निकल गए, वो तो अरबों मील क्रॉस करके चले गए, चलते ही जा रहे हैं कि अब वहाँ तो ऑलमोस्ट वैक्यूम है, तो रेजिस्टेंस आ ही नहीं रहा है, तो वो चलती चले जाएँगे, चलती चले जाएँगे जब तक कि कोई उनको पकड़ नहीं ले या कोई दूसरे सितारे की ग्रेविटी नहीं खींच ले। आई होप आपको समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है ना भाई? तो न्यूटन ने कहा कि भैया objects in motion will remain in motion, जो चलायमान वस्तुएँ हैं वो चलायमान ही रहेंगी जब तक कि किसी बाहरी बल के द्वारा कार्रवाई नहीं कर दी जाए। आ गया समझ में? तो अंतरिक्ष यान चलते चले जाएँगे प्लूटो और उसके आगे अगर कोई बाहरी बल नहीं लगा तो वही मैं आपको अभी बता रहा था। सेकेंड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है? Force is equal to mass into acceleration. ये जो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन आया, इसकी वजह से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पॉसिबल हो गई। सारी मशीनें इसी सिद्धांत पे बनी, steam engine, locomotive, factory, machine, क्योंकि पूरा science of mechanics, force is equal to mass into acceleration इसी पे से आया। तो हम यहाँ पर यह बहुत क्लियरली देख रहे हैं दोस्तों कि किस प्रकार से एक वैज्ञानिक द्वारा चीजों को ढूंढ के निकाले जाने की वजह से पूरी पूरी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बेसिक साइंस तैयार हो गई। और ये भविष्य में भी होगा और बढ़ती हुई गति के साथ होगा, ये बात आपको और हमें समझनी है। अब न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या था? For every action there will be an equal and opposite reaction. तो जब हम ऐसा बोलते हैं, रॉकेट्स इसी सिद्धांत पे चलते हैं। न्यूटन ने वो सारी गणना कर ली थी कि आपको कितना तेज भागना पड़ेगा अगर आपको चंद्रमा तक की छलांग लगानी है तो। आप बात समझ रहे हैं? इस तरह के सारे कैलकुलेशंस करके न्यूटन ने वो रास्ते खोल दिए ह्यूमैनिटी के जिस पर आगे की सभ्यता ने अपने आप को तैयार किया।
तो पिछले 500-600 सालों के ये जो बड़े थिंकर्स थे, इन्होंने बड़े-बड़े दरवाजे खोले मॉडर्न सिविलाइजेशन के। नहीं तो हम आज भी 12वीं 13वीं सदी जैसे जी रहे होते और हमें पता भी नहीं होता कि ऐसी चीजें हैं। आप समझ रहे हैं ना? तो first law of motion, second law of motion, third law of motion और उससे पैदा हुए सामाजिक प्रभाव, वो आपके लिए ज्यादा जरूरी है समझना, क्योंकि ये फिजिक्स की एग्जाम तो है नहीं, अनलेस आपने ऑप्शनल ले रखा हो तो बात अलग है, बट मैं आपको जनरल बात बता रहा हूँ। अच्छे से एक बार देख लीजिए, ठीक है। अब एक स्टेप आगे आते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। प्यारे दोस्तों, ग्रेविटी पहला फोर्स है। इनफैक्ट नेचर में चार बड़े फोर्सेस होते हैं, जैसे मैंने आपसे कहा था। ग्रेविटी की हमने बात कर ली, और जब स्पीड आपकी बढ़ के लाइट के करीब हो जाती है तो फिर आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की इक्वेशंस यूज करनी पड़ती है, नहीं तो न्यूटन से काम हो जाता है। अब उसको छोड़ो ग्रेविटी को, अब आ जाओ भैया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स पे। जितने भी मेरे पावर पैक के रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं, पावर ऑफ टेन सेशन 108 कल रिलीज किया था संडे को, अच्छे से देख लेना। उसमें इकोनॉमिक्स का पूरा स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स में क्या-क्या चेंजेस अब आ रहे हैं वो मैंने कवर किया, वो देख लेना। उसमें कुछ टर्म्स वगैरह हैं, एग्जाम में आजकल पूछते हैं, इसलिए कराया है। जब हम विद्युत चुंबकीय बल की बात करते हैं, ये यूनिवर्स का दूसरा बड़ा फोर्स है और आज की हमारी जिंदगी पर इसका असर सबसे गहरा है। इंसान हमेशा आकाश में कौंधती बिजली और गरजते बादलों को देख के घबरा जाता था और हमेशा से पूछता रहा है कि क्या भगवान, अलग-अलग भगवानों के नाम अलग-अलग सभ्यताओं में दे दिए गए, ये बिजलियाँ पैदा करते हैं, क्या भगवान चिल्लाते हैं, तो क्या हमसे कोई गलती हो गई, भगवान नाराज हैं? तो बहुत सारे होशियार चंदों ने अलग-अलग समय पर लोगों को डराया भी होगा कि हाँ भगवान बहुत नाराज है, देखो चिल्ला रहे हैं ऊपर से, तुमको जल्दी से यहाँ पे ये बलि देनी होगी, नहीं तो तुम ही मर जाओगे। ऐसा हुआ ही होगा समाजों में, अलग-अलग जगह होशियार लोगों की कोई कमी तो होती नहीं है। तो दोस्तों, साइंटिस्ट बहुत जल्द ये समझ गए कि इन लाइटनिंग, जो लाइटनिंग बोल्ट्स हैं और थंडर हैं, इनको वो लैब्स में भी क्रिएट कर सकते हैं और अगर मैग्नेट्स को यूज कर लें तो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के फोर्स को भी क्रिएट किया जा सकता है। यह हुआ था 1800 के बाद, और यहाँ से एज ऑफ डिस्कवरी को शुरू होने में अब ज्यादा दिन नहीं था, क्योंकि चाइनीज लोगों ने जब कॉम्पस डिस्कवर कर लिया तो एज ऑफ डिस्कवरी भी आ गई। उसके बाद माइकल फैराडे नाम का एक जीनियस आता है जो बिजली यानी विद्युत की इनक्रेडिबल प्रॉपर्टीज को समझाने में सफल हो जाता है। एक बहुत सरल सवाल पूछा जाए आपसे कि आप किसी गाड़ी में या एयरप्लेन में सफर कर रहे हैं और उस गाड़ी पर या एयरप्लेन पर जबरदस्त बिजली का झटका लगता है या बिजली गिर जाती है आसमान से, आप बिजली से जल के क्यों नहीं मर जाते? उसका जवाब फैराडे ने दिया था। आप अगर किसी गाड़ी में होते हैं या किसी एयरप्लेन में और उस पर बिजली लगती है तो आप उस बिजली से इलेक्ट्रोक्यूट होकर नहीं मरते हैं। ऐसा क्यों? यह आइडेंटिफाई करने वाला, समझाने वाला पहला वैज्ञानिक माइकल फैराडे था। माइकल फैराडे ने फैराडे केज यानी फैराडे पिंजरा बनाया बच्चों के लिए और उसमें वो खुद भी बैठ जाते थे और बच्चों को भी बुलाते थे और उसके ऊपर जब बिजली गिरती थी तो किसी को कुछ भी नहीं होता था। Faraday cage, he created that cage, he would walk into it, electrified and would not get electrocuted. वो मेटल ही आपको बचा लेता था। इसी को फैराडे का पिंजरा कहते हैं। समझ में आया आपको? तो फैराडेज लॉ ये सेकेंड बिग रेवोल्यूशन को अनलीश करने वाला था। बिल्कुल सरल भाषा में हम समझें तो electricity can be used to create magnetism and magnetism can be used to create electricity. आप समझे? ये बड़ा क्रांतिकारी विचार है। आज के जितने बिजली के संयंत्र चल रहे हैं सब इसी पे चल रहे हैं, बिजली बनती इसी सिद्धांत से है। तो क्या देखा हमने यहां? हम फैराडे के नियम की बात कर रहे थे। अगर मैं एक कंडक्टिंग वायर लेता हूं और उसको एक मैग्नेटिक फील्ड में चलाता हूं, समझ गए? एक कंडक्टिंग वायर लेता हूं और उसको मैग्नेटिक फील्ड में चलाता हूं तो उस मैग्नेटिक फील्ड से इलेक्ट्रॉन्स को धक्का लगता है और एक करंट की स्थापना हो जाती है। अब बिजली बनाने का सिद्धांत हमारे सामने आ गया है। A moving wire in a magnetic field creates a current, और हाइड्रो इलेक्ट्रिक जनरेशन में हम यही यूज करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म जिन्हें हम कल तक अलग-अलग बल मान के चल रहे थे, ये दरअसल एक ही हैं, ये अलग-अलग हैं ही नहीं। तो अगर एक मूविंग मैग्नेट एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना सकता है तो क्या एक मूविंग इलेक्ट्रिक फील्ड एक मैग्नेटिक फील्ड नहीं बना सकती? तो अगर ये दोनों एक दूसरे को बना सकते हैं तो क्या वो ऑसिलेट होकर एक वेव नहीं बना सकते? ये सारी चीजों के जवाब माइकल फैराडे ने दिए। समझ में आया आपको?
फैराडे का काम यूज करके जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने इसके लिए इक्वेशंस बना दी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम का जन्म हो गया। वैज्ञानिकों ने ढूंढ के निकाल लिया। ये तो खैर फैराडे केज है। ये आपके सामने जेम्स क्लर्क मैक्सवेल हैं। मैक्सवेल ने एक इक्वेशन ढूंढ के निकाली। ये रही मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इक्वेशन, इसमें आपको दिखेगा, जिसमें इतिहास का सबसे बड़ा हम एक साइंटिफिक ब्रेक थ्रू इसको मान सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ये जो क्रिएट हो रही है, इसकी वेलोसिटी ढूंढ के निकाली जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने। And he was surprised to find that the speed was the speed of light. वहाँ से दिमाग में बिजली कौंधी या बत्ती जली कि बिजली ही तो बत्ती है। <laughs> That electromagnetic waves are light और light is but just electromagnetic wave. कितनी बड़ी डिस्कवरी। आज का पूरा आपका फोर जी फाइव जी टेलीफोनी उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के साइंस पे आधारित है जो इन लोगों ने ढूंढ के निकाला। सोचिए, इनके बिना आधुनिक सभ्यता ही नहीं होती जैसी हम जानते हैं। I hope this is clear. तो यदि हम थ्योरेटिकली एक लाइट बीम को पकड़ें और एक सुपर माइक्रोस्कोप के नीचे रखें तो हमको उसके अंदर oscillating electric field, oscillating magnetic field दिखेंगी इस तरह की, इन चित्रों में जो दिख रही है, और लाइट का फॉरवर्ड प्रोपगेशन दिखेगा, उसी वेव को लाइट कहते हैं। उनकी इक्वेशंस को जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने लिखा क्योंकि माइकल फैराडे के पास वो थ्योरेटिकल फिजिक्स और मैथ्स की शिक्षा नहीं थी। वैसे एक महान वैज्ञानिक ने कहा था कि maths did not help Einstein discover gravity या न्यूटन डिस्कवर ग्रेविटी। उस महान वैज्ञानिक को हम सदैव प्रणाम करते हैं, वो लगातार देश के एक्सपोर्ट्स बढ़ाते रहें, यही दुआ भगवान से करते हैं। फिलहाल तो हम वास्तविक विज्ञान और वास्तविक गणित की बात कर रहे हैं। समझ में आ गया? इन्हीं को हम मैक्सवेल्स इक्वेशंस कहते हैं। और इक्वेशन ऑफ लाइट उन्होंने इस तरह से समझाई थी। <laughs> बड़ा मजेदार है, उस समय हर चीज में भगवान को घुसा ही दिया जाता था, इसमें मैक्सवेल ने भी वही किया। बात समझ में आ गई? तो अभी तक आपने मेरे साथ क्या सीखा? आई होप आपको मजा आ रहा है और आप इन चीजों को समझ के अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं।
न्यूटन ने बहुत क्लियरली एक सिंपल सी इक्वेशन देके प्लैनेट्स कैसे चलते हैं वो समझाया। मैक्सवेल ने लाइट के ढांचे और गति को एक इक्वेशन से समझाया। और अब वैज्ञानिक एक छोटी सी एक या दो इंच लंबी इक्वेशन चाहते हैं जिसमें सारी भौतिक वास्तविकता, उसी को हम कहते हैं स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स, जो अभी बहुत चुनौतियों से भरा है, लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये रही वो इक्वेशंस। ये आपको एग्जाम के लिए नहीं देखनी है, आपसे कोई नहीं पूछेगा। फिर भी आपको सिर्फ मालूम हो कि आधुनिक सभ्यता आखिर टिकी हुई किस चीज पर है। सोलहवें पन्ने पर आ गए हैं। Electromagnetic revolution and the nuclear age, विद्युत चुंबकीय क्रांति और परमाणु युग। अब आप अगर इंटरनेट की बात करते हो तो अल्टीमेटली इंटरनेट सारे ऑप्टिक फाइबर केबल पे चलने वाला काम है, उसके अंदर लाइट ट्रेवल कर रही है, उसको समझने का काम मैक्सवेल ने करवाया, तो बात खत्म हो गई। Internet is a very simple by product of the electromagnetic force and the various Maxwell equation that help scientists understand how it can be used and manipulated. और जहाँ इंटरनेट है वहाँ आज जीवन बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है, और जहाँ इंटरनेट नहीं है वो देश सारे गरीब हैं। North Korea is a very good example. और भविष्य में तो इंटरनेट पूरा पूरा हमारे शरीर में, हमारे चश्मों में, हमारे हर प्रकार के प्रोडक्ट में ऐसा आ जाएगा कि जिसमें रियल टाइम में आपको अलग-अलग भाषाएँ सीखने की जरूरत ही नहीं होगी। आप जो बोलोगे वो आपके चश्मे में ही सुन के वो कन्वर्ट भी हो जाएगा और सामने वाले को दिख जाएगा या बोल देगा। मतलब अब आप इमेजिन करो पॉसिबिलिटीज क्या क्या हैं, और ये दस बीस सालों में हो जाएगा। आपको बात समझ में आ गई? आप जिस किसी से मिल रहे हैं उस व्यक्ति की आइडेंटिटी अगर उसने अलाउ किया है तो वो सारी जानकारी भी सामने आ जाएगी। तो ये सब शुरुआत इन वैज्ञानिकों से हुई। Gravity, electromagnetic force, Michael Faraday, James Clerk Maxwell, और अब आता है न्यूक्लियर फोर्स। न्यूक्लियर फोर्स यानी हमारे सितारों के अंदर की जो पूरी ताकत है, उस ताकत को समझने का काम। और मैं आपको कुछ बहुत ही स्ट्राइकिंग ट्रूथ्स अभी बताऊँगा, दस मिनट में ये चैप्टर भी हम कंप्लीट कर देंगे। आई होप आपको मजा आ रहा है। ये सारे डॉट्स जो कनेक्ट हो रहे हैं इनको धीरे-धीरे कनेक्ट करके समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि अदरवाइज रट्टे लगवा देना अलग-अलग इक्वेशंस के, डेफिनेशंस के, उसमें क्या मजा है? ना तो पढ़ने वाले को मजा है ना हमको पढ़ाने वाले को मजा है, कोई पॉइंट ही नहीं है। तो वो हम नहीं करेंगे, इस पूरे कोर्स में ही वैसा काम नहीं होगा। आपको मैं सीखने समझने में बहुत मदद करूँगा। तो ग्रेविटी ने मोशन ऑफ द प्लैनेट समझने में मदद की, उसमें पूरा का पूरा न्यूटन ने जो मैकेनिक्स क्रिएट किया उससे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया। ये सब हमने बात की। और फिर हम आ गए न्यूक्लियर फोर्स पे कि आइंस्टाइन और दूसरों ने secrets of the star unravel करना शुरू कर दिए। न्यूक्लियर फोर्स जो होता है एटम्स के अंदर वीक फोर्स स्ट्रॉन्ग फोर्स दोनों होते हैं। इन सबसे ही सन का भी निर्माण हुआ था। और मास और एनर्जी की इक्वेशन तो अद्भुत इक्वेशन है, इक्वल टू एमसी स्क्वायर। इससे ज्यादा एलिगेंट तो कुछ हो ही नहीं सकता है। जितनी छोटी इक्वेशन उतनी उसकी एलिगेंस। याद रखना, complexity is never elegant, simplicity is elegant. आज हमारे पास ये पीरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट्स है जिससे स्टूडेंट भारी नफरत करते हैं, याद करवाया जाता है स्कूल में केमिस्ट्री का टीचर बहुत बुरा लगता है सबको इस वजह से। लेकिन अगर आपने इसको थोड़ा बहुत भी स्कूल में पढ़ा है तो आपको मैं कुछ मजेदार चीजें ये बताऊं कि इस पूरे ब्रह्मांड को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीजों की जरूरत होगी। अगर आपके सामने भगवान प्रकट हो जाए और बोले बच्चा तुझे क्या चाहिए बता, तो दो ही चीजें मांगना, प्रभु हाइड्रोजन दे दो, प्रभु ग्रेविटी दे दो। अगर आपको हाइड्रोजन मिल जाए और ग्रेविटी मिल जाए आप कुछ भी बना सकते हो। हमारा पूरा ब्रह्मांड हाइड्रोजन और ग्रेविटी से ही मिलकर बना है। तो याद रखिएगा, आशीर्वाद में वरदान में क्या मांगना है बता दिया है मैंने, छोटी मोटी चीजें मत मांग। प्रभु प्रभु आईफोन का लेटेस्ट मॉडल दिला दो प्रभु, प्रभु ओ प्रभु वो टेस्ला की नहीं बिल्कुल इलेक्ट्रिक कार बढ़िया जरा एकदम परवान बिल्कुल प्रभु, और एक अच्छा बढ़िया तीन मकान तीन मंजिले का बिल्कुल बीच फ्रंट पे बंगला। प्रभु बोलेंगे मूर्ख तथास्तु ले, क्या गधे के पास आया मैं, ऐसा मत करना। प्रभु को बोलना प्रभु हाइड्रोजन और ग्रेविटी दे दो। प्रभु बोलेंगे वाह पुत्र, तूने जरूर Sandeep Manudhane का UPSC Powerpack Course किया है। छह से सात महीने की साइकिल में चलने वाला ये कोर्स एक अद्भुत कोर्स है, नॉलेजेबल है, अफोर्डेबल है, भारत के हर बच्चे को करना चाहिए। मुझे खुशी है तूने किया, जा तुझे मैंने दिया। समझ गए? ध्यान रखना, नहीं तो शराब भी मिल सकता है। तो आप पूरा यूनिवर्स क्रिएट कर सकते हो अगर आपको मैं हाइड्रोजन और ग्रेविटी दे दूं। बिग बैंग जो इवेंट 14.8 बिलियन ईयर्स पहले हुआ था, जिससे हमारा वर्तमान पूरा का पूरा ब्रह्मांड चल रहा है, बिग बैंग इवेंट अराउंड 13.8, नॉट 14.8, उसी में वो सारे इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रॉन्स पैदा हुए थे और प्रोटॉन्स पैदा हुए थे जो आज पूरे ब्रह्मांड में है।
पीरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट में वो सारे एलिमेंट्स हैं जो यूनिवर्स में एग्जिस्ट करते हैं। आप स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडी से दूर दूर के सितारों के एलिमेंट भी स्टडी तो कर ही सकते हो। वैज्ञानिकों का ये 99% भरोसा है कि इस पीरियोडिक टेबल में वो हर एलिमेंट है जो इस ब्रह्मांड में कहीं भी होगा, समझ रहे हैं। और शुरुआत में हाइड्रोजन और ग्रेविटी, अल्टीमेटली ग्रेविटेशनल कोलैप्स से ही सितारे बनते हैं। अरे भाई, ये जो हमारा पूरा सोलर सिस्टम है ये क्या था? एक धुएं का बादल ही था ना, आज से साठ, अ, करीबन 480-490 करोड़ साल पहले। फिर वो धुएं का बादल खुद पे गिरा ग्रेविटी से, और फिर उसमें से सब बनना शुरू हुआ, और उसके बाद पूरा डिश शेप में आया। तो ये होते होते 30-40 करोड़ साल लगे। तो basically gravitational collapse is the way things happen, और कोई मैकेनिज्म तो है नहीं यूनिवर्स में चीजों को क्रिएट करने का। उसके बाद हम आइंस्टाइन की तरफ बढ़ते हैं। आइंस्टाइन ने बताया कि तुम्हारी स्पीड जितनी बढ़ती जाएगी तुम उतने हैवी होते जाओगे, तो वेट भी एक कांस्टेंट नहीं है। समझ में आया? Energy of motion starts getting converted into mass, that is why you get heavier. E turns into m and the relationship is exactly E equal to mc square. और प्रयोगशाला में हमारे वैज्ञानिक हर दिन इस चीज को मापते रहते हैं। ठीक है ना भैया? अब ये जो न्यूक्लियर फोर्स समझा गया, उसने सूर्य के भेद समझने में भी हमारी मदद की। तो ये सूर्य के भेद हमको समझने में कैसे मदद हुई? भाई अल्टीमेटली हम हर एटम के न्यूक्लियस के अंदर घुसे जहाँ हमें पार्टिकल्स मिले, और इन पार्टिकल्स को जब हमने अलग-अलग साइक्लोट्रॉन्स में एक्सिलरेट करके आपस में टकराना शुरू किया तो हमें और पार्टिकल्स मिले, और जब उन और पार्टिकल्स को स्मैश किया तो और पार्टिकल्स मिलना शुरू हो गए, और एक पूरा का पूरा standard model of particle physics आ गया। ये रहा वो standard model of particle physics, जिसमें अभी बहुत सारी नई नई प्रॉब्लम्स आना हाल में शुरू हुई हैं नए एक्सपेरिमेंट में। अच्छी बात है ना, विज्ञान इसी से चलता है। आप समझ गए? तो अब नए नए सैकड़ों सब एटॉमिक पार्टिकल मिलते ही चले जा रहे हैं पार्टिकल एक्सेलरेटर में या स्मैशर्स में, और ये अच्छी बात है। हमें एंटी मैटर के बारे में भी पता चल गया, which has the opposite charge of matter. Electron का एंटी मैटर पार्टिकल होगा पॉजिट्रॉन या एंटी पार्टिकल, एंटी इलेक्ट्रॉन जिसका पॉजिटिव चार्ज है।
और anti hydrogen was made at CERN और फर्मी लैब। ये एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं, तो अगर परीक्षा में इस पे कुछ सवाल आए तो आप ये जवाब दे सकते हैं। एंटी मैटर और मैटर जिससे टकराता है तो एनर्जी रिलीज होती है और 100% एनर्जी रिलीज करने का वो एकमात्र तरीका है। एक दिन हो सकता है हमारे बड़े-बड़े spaceship matter anti matter merging से चलने लगे। अभी उसमें सैकड़ों साल है, लेकिन रास्ता तो पता चल गया। इसी को हमने स्टैंडर्ड मॉडल का नाम दिया, जिसमें एक पार्टिकल जू तैयार हो गया, hundreds upon hundreds of sub atomic particles, जिनको किसी तरह ठोक पीट के एक मॉडल में फिट किया गया। ये बहुत एलिगेंट मॉडल नहीं है, सभी जानते हैं, और अभी उस पर बहुत काम होना बाकी है। 1960 के दशक में हिग्स बोसॉन की प्रेडिक्शन की गई थी, 2012 में उसे ढूंढ के निकाल लिया गया एलएचसी में। तो इस तरह विज्ञान अपने मिसिंग लिंक्स को भी ढूंढ ढूंढ के निकाल रहा है। समझ गए? उसके बाद वैज्ञानिकों ने पूरी तरह से थ्योरेटिकल कंस्ट्रक्ट दिया, द स्ट्रिंग थ्योरी, क्योंकि वैज्ञानिकों का, फिजिसिस्ट का सबसे बड़ा एंडेवर यह है कि फंडामेंटली यूनिवर्स को कौन चला रहा है, एकदम बेसिक लेवल पे। तो फिर एक स्ट्रिंग थ्योरी आई कि इलेक्ट्रॉन्स के अंदर अल्टीमेटली क्या होता है, तो बोले वहाँ रबर बैंड जैसे स्ट्रिंग्स होते हैं, एक फ्रीक्वेंसी पे चलाओ तो ये पार्टिकल बन जाता है, इस पे चलाओ तो वो बन जाता है, इस पे चलाओ तो वो, तो एक स्ट्रिंग थ्योरी भी आ गई। ये सब थ्योरेटिकल स्ट्रक्चर्स हैं, ये एक्सपेरिमेंटली अभी तक प्रूव नहीं हो पाए हैं, इनको सुपर स्ट्रिंग्स कहते हैं। इससे ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये टर्मिनोलॉजी आपको एक बार पता होनी चाहिए। इस मॉड्यूल में हम आगे जब इन चीजों को पढ़ेंगे थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक मार्क का क्वेश्चन यहां वहां आ जाता है, एक सिंगल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या कुछ, तो कहीं भी कमी नहीं पड़नी चाहिए आपको, ठीक है। तो ये जो स्ट्रिंग थ्योरी है ये बड़ी अजीब थ्योरी है, ये हाइपर स्पेस में चलती है, आप और हम उसको दिमाग में विजुअलाइज नहीं कर पाते। उसमें 10 डायमेंशन हो सकते हैं, 11 डायमेंशन हो सकते हैं, और वो फिजिक्स की इक्वेशन में ही विजुअलाइज होता है। आप और हम जिस रियलिटी में हैं वो थ्री डी रियलिटी है, लेंथ विड्थ हाइट, और आइंस्टाइन ने उसमें टाइम घुसा के स्पेस टाइम फैब्रिक बना दिया था। लेकिन फिजिसिस्ट ये बोलते हैं कि यूनिवर्स बिग बैंग के समय 3 या 4 डायमेंशनल नहीं था, 11 डायमेंशनल था। ठीक है, बस इतना ध्यान रखना, कोई आपसे प्रूफ उसका मांगने वाला है नहीं।
I hope this is clear. String theory और पैरेलल यूनिवर्सेस की थ्योरी यहाँ पर दो लाइन में समझाई गई है। तो जो स्ट्रिंग्स की हमने बात की थी वो आपके सामने है, देख लीजिए एक बार। ये सब पिछले 100 इयर्स में हो गया। तो ये पिछले 100 साल तो इतने ट्रांसफॉर्मेशनल हो गए कि पूछिए मत, अगले 100 क्या होंगे आप और हम वाकई में आज सोच नहीं सकते हैं। तो कुछ वैज्ञानिकों ने यह दावा अब करना शुरू कर दिया है कि स्ट्रिंग थ्योरी ही वो थ्योरी ऑफ एवरीथिंग है, क्योंकि वो सारे चारों फोर्सेस को कनेक्ट कर देती है, gravity, EM force, weak nuclear, strong nuclear force. समझ में आ गया? और ऐसा करके पूरा का पूरा एलिगेंट मॉडल ऑफ फिजिक्स आ जाता है। अब किसी को पता नहीं है। तो लॉज ऑफ नेचर में चार फंडामेंटल फोर्सेस हैं, आप आज मेरे साथ ये अच्छे से तीन बार पढ़ चुके हैं। ये एक्चुअली एक ही है। टाइम ट्रेवल हो सकता है या नहीं अभी तक कोई कर नहीं पाया है। और आज से खरबों साल बाद यूनिवर्स पूरी तरह से बिग फ्रीज में चला जाएगा, जब सारे के सारे सितारे समाप्त हो जाएँगे, द बिग फ्रीज। चारों फंडामेंटल फोर्सेस को अगर आपको समझना है तो ये उनको समझाने का एक छोटा सा तरीका है। थोड़ा सा ये टेक्निकल रहा सेक्शन, मैं जानता हूँ दोस्तों, लेकिन आपने किया, मुझे अच्छा लगा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, वीक और gravity, strong force, electromagnetic force, weak force, gravity force, ये चारों अच्छे से पढ़ लीजिए, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, क्लियर है। तो हमारा ये सेक्शन अब हम यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। और स्ट्रॉन्ग फोर्स की स्ट्रेंथ अगर वन है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की one upon one thirty seven, weak की ten to the power minus six यानी one upon ten to the power six, और gravity is very very less. लेकिन रेंज अलग-अलग होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की इनफाइनाइट है, ग्रेविटी की भी इनफाइनाइट है। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर और वीक न्यूक्लियर की जो है वो बहुत ही माइक्रो लेवल की है। मजेदार चार्ट है ये फंडामेंटल फोर्सेस का।
ये रिलेटिव स्ट्रेंथ है, हाँ, अगर स्ट्रांग को वन मानूं तो ठीक है, सिर्फ आपको समझाने के लिए। तो gravity remains a very weak force, it applies at scale and then it shows its magic. Ultimately सूर्य पूरा उसी से चल ही रहा है। अब आते हैं carbon dating process, science meets technology. तो आपको अभी तक का लेक्चर समझ में आया, सारी बातें समझ में आई? मैंने किताब आपको दिखाई थी the rise and fall of dinosaurs. इस तरह की किताबों में बड़े कॉन्फिडेंस के साथ वो तारीखें वगैरह बताते हैं। तो कैसे पता चलता है उनको कि ये जो हमको फॉसिल मिला है ये आठ करोड़ साल पुराना है, ये पंद्रह करोड़ साल, ये बीस, ये डेटिंग प्रोसेस से पता चलता है। आप उसकी डेट निकाल लेते हैं, तिथि निर्धारण कर लेते हैं। ये जादुई चीज है डेटिंग प्रोसेस। लेकिन मल्टीपल तरह की डेटिंग प्रोसेसेस विज्ञान ने अब परफेक्ट कर ली हैं, जिससे हमारा अंडरस्टैंडिंग हमारी पृथ्वी का बहुत ही स्ट्रांग हो गया है। इन डेटिंग प्रोसेसेस में जो सबसे बेसिक है वो है कार्बन डेटिंग प्रोसेस, जिसकी एक बहुत लिमिटेड रेंज होती है। ये करोड़ों सालों में नहीं जाता है, ये दसों हजारों सालों पर ही लगता है। लेकिन ये हमारे बहुत काम का है क्योंकि ऑर्गेनिक ऑब्जेक्ट्स की डेटिंग इससे बहुत अच्छी हो जाती है। डेटिंग तकनीकों का यानी तिथि निर्धारण तकनीकों का प्रोसीजर जो होता है वो वैज्ञानिकों को चट्टानों के, जीवाश्मों के और कलाकृतियों की उम्र को ढूँढने में बहुत मदद करता है। तो जो भी अलग-अलग हिस्टोरियंस या आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं जो खुदाई कर करके आर्कियोलॉजिस्ट चीजें निकालते हैं, तो वो लेयर्स में ही मिलती हैं सारी चीजें। हर चीज, मानव सभ्यता सारी लेयर्स में बनती गई है, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक। ऐसा हजारों सालों में दुनिया में यही हुआ है। तो आप खोदते जाओगे तो पुरानी चीजें निकलती चली जाएँगी, पूरा लेयर में मिलता चला जाता है। ये जो ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं इनकी तारीख, ये कितने हजार साल पहले बना, वो डेटिंग टेक्निक से ही मिलता है। तो डेटिंग टेक्निक्स क्या होती हैं अगर एग्जाम में पूछेंगे तो क्या बोलेंगे? These are the various scientific procedures which scientist use to determine the age of rocks, fossils और आर्टिफैक्ट्स। आर्टिफैक्ट्स आर मैन मेड। दो तरह के होते हैं, रिलेटिव और एब्सोल्यूट डेटिंग। रिलेटिव में एक सैंपल दूसरे से पुराना है या नहीं, और एब्सोल्यूट में उसकी एक्चुअल एज कितनी है। और एब्सोल्यूट वाले अभी अभी सत्तर अस्सी सालों में मिलना शुरू हुए हैं। बहुत सारी एब्सोल्यूट टेक्निक्स में रेडियो एक्टिव डिके का प्रिंसिपल यूज होता है, जहाँ किसी भी एलिमेंट का रेडियो एक्टिव फॉर्म एक निश्चित अमाउंट में डीके होकर नॉन रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट बनाता है। तो किसी ऑब्जेक्ट में कितना प्रतिशत नॉन रेडियो एक्टिव आज मिला है उस पे से मैं उसकी एज ढूंढ के निकाल सकता हूँ उल्टा चल के। कुछ केमिकल चेंज पर होते हैं। समझ में आ गया? यह है पूरी की पूरी बात।
हम सभी ने स्कूल में केमिस्ट्री में कुछ बेसिक चीजों में रेडियो एक्टिव डीके तो पढ़ा ही है। तो जैसे ये alpha decay, beta decay, gamma emissions, इस तरह की चीजें रेडियो एक्टिव डीके में पढ़ी जाती हैं, पढ़ाई जाती हैं। अनबैलेंस एटम्स में होता है, उसको रेडियो न्यूक्लाइड्स कहते हैं। समझ में आ गया? तो एक बार फिर से आपको थोड़ा सा पीछे ले चलता हूँ। तो यहाँ हमने जो देखा था, radioactive decay occurs in unbalanced atoms, उनको हम रेडियो न्यूक्लियाइड्स कहते हैं, जिनमें से आयोनाइजिंग रेडिएशन बाहर आती है। ये, ये जब कोई रेडियो न्यूक्लियाइड डीके होता है तो एक डीके प्रोडक्ट क्रिएट होता है। यह है वो डॉटर प्रोडक्ट। और ये डीके तब तक चलता रहेगा जब तक स्टेबल एटम्स प्रोड्यूस नहीं हो जाएँ और रेडियो एक्टिविटी बंद नहीं हो जाए। सामान्य तौर पर ये जो रेडियो न्यूक्लियाइड्स होते हैं, अनस्टेबल अनबैलेंस्ड एटम्स, ये एक ही बार एमिट करते हैं और उसके बाद ठंडे पड़ जाते हैं, स्टेबल हो जाते हैं। और प्रकृति में किसी भी एलिमेंट का वो फॉर्म सबसे ज्यादा मात्रा में मिलता है जो सबसे स्टेबल फॉर्म होता है। The most stable form of an element is the most common in nature. Naturally, क्योंकि अनस्टेबल फॉर्म तो एमिट कर करके स्टेबल होते चले जा रहे हैं। सारे एलिमेंट्स के अनस्टेबल फॉर्म्स होते हैं, वो रेडियो एक्टिव होते हैं, और कुछ ऐसे हैं जिनका स्टेबल फॉर्म ही नहीं होता, वो हमेशा रेडियो एक्टिव ही रहते हैं। बहुत कम है ऐसे, यूरेनियम उनमें से एक है। समझ में आ गया? यूरेनियम और थोरियम की डीके चेन्स हैं। ये आपको करने की जरूरत नहीं है, आपसे एग्जाम में ये कोई नहीं पूछेगा, सिविल सर्विसेज में ये नहीं आएगा, लेकिन एटलीस्ट आपको मालूम होना चाहिए। तो अब हम कार्बन डेटिंग की प्रोसेस को थोड़ा सा समझ लेते हैं। कार्बन डेटिंग की प्रोसेस को अगर आपको समझना है तो सबसे पहले ये समझिए कि ये केवल उन ऑब्जेक्ट्स की डेट बता सकता है, एज बता सकता है जो कार्बन बेस्ड मटेरियल्स पे बने होते हैं और लिविंग ऑर्गेनिजम्स में से आए होते हैं।
Carbon dating processes, basically radio carbon dating, can give you good age estimates. ये 5000 साल था, 7300 साल था, 25000 था, 55600 साल था। For carbon based material that originated from living organisms. समझ में आ गया? Now carbon is one of the many chemical elements on earth. और जितने भी बायोमोलिक्यूल्स हैं लाइफ के, fats, proteins, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulphur मिलके उनको बनाते हैं। कार्बन एटम के न्यूक्लियस में, नाभिक में 6 प्रोटॉन्स होते हैं और मैक्सिमम कार्बन एटम्स में 6 न्यूट्रॉन्स होते हैं, बिल्कुल बैलेंस्ड होता है वो न्यूक्लियस। 6 प्रोटॉन 6 न्यूट्रॉन यानी कि मास ऑफ 12, इनको कहते हैं सी ट्वेल्व। लेकिन अभी हमने कहा कि मैक्सिमम में होते हैं तो बचे 1% में क्या होता है? उनमें क्या होता है कि 7 न्यूट्रॉन या 8 न्यूट्रॉन होते हैं और 6 प्रोटॉन तो होते ही हैं। तो मास क्या, देखिए सिंपल सी बात समझिए, किसी भी एलिमेंट को डिफाइन करेगा number of proton in the nucleus. Protons कम या ज्यादा हुए एलिमेंट चेंज हो जाएगा, न्यूट्रॉन्स कम या ज्यादा हुए आइसोटोप क्रिएट होगा, एलिमेंट वही रहेगा। तो आपका प्रोटॉन तो 6 ही रहेगा, कार्बन की डेफिनेशन ही 6 प्रोटॉन है, लेकिन न्यूट्रॉन 6 भी हो सकता है, 7 भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है, तो वो C twelve, C thirteen, C fourteen हो जाएगा। इनको आइसोटोप्स कहते हैं। विज्ञान को यह पता है कि फोर्टीन सी जो है, मतलब कार्बन 14, किसी भी कार्बन मास में point zero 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 one percent होता है, 1 पार्ट पर ट्रिलियन। ट्रिलियन का मतलब होता है 1000 बिलियन और बिलियन का मतलब होता है 100 करोड़। तो it is almost a negligible quantity. 14 C या तो 0 होता है या 1 पर ट्रिलियन कार्बन एटम्स होता है, लेकिन हमारा काम उससे हो जाएगा क्योंकि एटम्स इतने छोटे हैं कि ट्रिलियन से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ट्रिलियन कोई बड़ी चीज होती नहीं है एटम्स में। ये रहे कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14 के इलस्ट्रेटिव डायग्राम्स। समझ में आ गया? सबसे स्टेबल सी ट्वेल्व होता है, सी थर्टीन होता है, सी फोर्टीन बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है और उसके डीके का रेट फिक्स होता है। अगर आप सी फोर्टीन का एक गिवन मास लेंगे तो उसमें से 50% डीके 5730 सालों में होगा, ये फिक्स है। समझ में आ गया? रेडियो एक्टिव डीके का रेट फिक्स कर रखा है यूनिवर्स ने, प्रकृति के नियमों ने। तो किसी भी मरी हुई ऑर्गेनिक बॉडी में 5730 साल के बाद केवल आधा सी फोर्टीन बचेगा। 5730 साल और बीतेंगे तो आधे का आधा, एक चौथाई बचेगा। और ऐसा तब तक होता रहेगा जब उस मरी हुई ऑर्गेनिक बॉडी में फोर्टीन सी खत्म ही हो जाएगा।
C fourteen dating organic bodies पे तो लगती ही लगती है, कुछ इनऑर्गेनिक पर भी हो जाती है, लेकिन मेटल्स के लिए ये बेकार है। तो मेटल्स के लिए फिर दूसरी बहुत सारी हैं। अब यहां पर नाइट्रोजन पिक्चर में आता है, तब आप बोलेंगे नाइट्रोजन कहां से आ गया, हम तो कार्बन डेटिंग की बात कर रहे थे। बस अभी समझाता हूं। कार्बन 14 बनता कहां से है? हमारे वायुमंडल की अपर लेयर में नाइट्रोजन 14 एटम्स पर कॉस्मिक रे न्यूट्रॉन्स के हमले से कार्बन 14 बनता है। समझ में आ गया? आ, नाइट्रोजन 14 से हमारा आशय है 7 प्रोटॉन्स एंड 7 न्यूट्रॉन्स। कार्बन में 6 प्रोटॉन होते हैं, नाइट्रोजन में 7 प्रोटॉन। सिर्फ एक प्रोटॉन बदला तो कार्बन बदल के नाइट्रोजन हो जाता है। ये ताकत है प्रोटॉन की, वो पूरा नेचर ही बदल देता है एलिमेंट का। I hope that is clear. तो ये जो नाइट्रोजन 14 वायुमंडल में है, उस पे लगातार सूर्य से आ रहे न्यूट्रॉन्स का हमला होता रहता है। It gets oxidized in the air to form CO2। मतलब जैसे ही कार्बन 14 बनता है वो तुरंत ऑक्सीजन से रिएक्ट करके CO2 में तब्दील होके ग्लोबल कार्बन साइकिल में चला जाता है। और एक ग्लोबल कार्बन साइकिल लंबी चौड़ी चल रही है, ये हम आगे एनवायरमेंट के लेक्चर में सारी साइकिलें पढ़ाएंगे आपको। Carbon cycle, water cycle, phosphorus cycle सब देखेंगे। प्लांट्स और एनिमल्स लगातार कार्बन साइकिल का हिस्सा बना रहते हैं, तो कार्बन 14 उनके शरीर में आता रहता है। जब उनकी मौत होती है कार्बन साइकिल रुक जाती है और उनका कार्बन 14 कंटेंट स्थिर हो जाता है और उसका डीके 5730 ईयर वाले फॉर्मूले से शुरू हो जाता है। आप समझ में आया विज्ञान कौन सी तकनीक यूज कर रहा है? This is how carbon cycles happen. इसको पढ़ेंगे आगे के लेक्चर्स में। और ये कार्बन मूवमेंट है। तो ये वो लिविंग कार्बन है। Living organism C fourteen radio carbon को लगातार पूरी जिंदगी एब्जॉर्ब कर रहे हैं जो एटमॉस्फेयर से बनके ग्लोबल कार्बन साइकिल में घुस रहा है। जब मौत होती है और फॉसिल बन जाता है या डेड शरीर पड़ा रहता है तो उसके एक छोटे से टुकड़े को जलाया जाता है और CO2 gas में तब्दील कर दिया जाता है। CO2 gas में स्टेबल C12 और अनस्टेबल C14 अलग-अलग दिखाई देने लगते हैं।
और सी फोर्टीन डीके होके नाइट्रोजन बनता है, जिसके लिए वो एक इलेक्ट्रॉन छोड़ता है और एक रेडिएशन काउंटर इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करता रहता है, जिससे कितने सी फोर्टीन एटम थे पता चल जाते हैं, तो रिवर्स वर्किंग करके एज निकल आती है। <laughs> क्या प्रोसेस है। इसमें प्रॉब्लम सिर्फ एक है कि डेटिंग की इस प्रोसेस में मैक्सिमम 50, 60, 70, 75 हजार साल की डेटिंग हो सकती है और मिनिमम 100 सालों की हो सकती है। लेकिन पृथ्वी तो बहुत ज्यादा पुरानी है, तो इतनी पुरानी पृथ्वी को स्टडी करने के लिए uranium dating, potassium argon method dating, ऐसी बहुत सारी तकनीकें हैं जो 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़ साल पहले तक की तारीखें एक्यूरेटली बता देती हैं। यही तो विज्ञान है, यही तो चमत्कार है विज्ञान का। ये तस्वीरें आपको वो सब बता रही हैं जो मैंने अभी आपको बताया था। सूर्य से आ रही सारी रेडिएशन से न्यूट्रॉन का हमला नाइट्रोजन 14 पर हुआ, जो कार्बन 14 बना। कार्बन 14 पूरी की पूरी साइकिल में चला गया। जब वो साइकिल में गया तो प्लांट्स और एनिमल्स का हिस्सा बन गया और मृत्यु के बाद उनके शवों से निकालकर उसके एक हिस्से को जलाकर स्टडी किया गया और फिर पता चल गया कितने इलेक्ट्रॉन्स निकले काउंटर से, तो फिर मालूम चल गया कितने ओरिजिनल सी फोर्टीन थे, तो ओरिजिनल लाइफ कितनी रही होगी। समझ में आ गया? उसके लिए उस मरे हुए सैंपल को एक लाइव सैंपल के साथ पैरेलल कंपेयर करके सी फोर्टीन का रेशियो देखा जा सकता है, जिससे एक रिलेटिव साइज रेशियो पता चल जाती है। डेटिंग प्रोसेसेस बहुत सारे तरीकों की होती हैं, जैसे मैंने क्लास के शुरुआत में बोला था। रिलेटिव डेटिंग जो हमें बताती है कि ये चीज दूसरे से पुरानी थी या कम थी, उसमें stratigraphy, seriation, faunal dating, pollen dating होती है। तो जैसा मैंने आपसे कहा कि आप लेयर बाय लेयर जब खोदते चले जाते हैं तो नीचे पुराना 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 मिलता चला जाता है और उसमें जीवाश्म निकलते चले जाते हैं। भाई सिंपल सा लॉजिक समझाता हूं। एक बहुत अच्छी किताब आई थी व्हेन वी डाई। उस किताब में एक थ्योरी थी, बड़ी प्यारी थ्योरी थी, दस एक साल पुरानी किताब है, शायद मिल जाएगी इंटरनेट पे, कि मान लीजिए कल सुबह दुनिया के सारे लोग मर जाते हैं, all 800 crore people on this planet die tomorrow morning and we die peacefully, we don't wake up basically, ठीक है। फिर क्या होगा पृथ्वी का, यह सवाल है, कितना टेंटलाइजिंग सवाल है। उसका जवाब है कुछ नहीं, पृथ्वी को फर्क ही नहीं पड़ेगा।
सारे शव दस दिनों में गल जाएँगे। जानवर सब तरफ आके शवों को खा जाएँगे, पक्षी खा जाएँगे, कीड़े मकोड़े खा जाएँगे, मैगट्स खा जाएँगे। इंसानों के शव दस, बीस, तीस, चालीस दिनों में गायब हो जाएँगे पृथ्वी से, हड्डियाँ बचेंगी केवल। उसके बाद वेजिटेशन अपना काम शुरू करेगा और सौ सालों में जितने हमारे ये बड़े बड़े शहर है तो शान से हम देखते हैं, I love X city selfie वो सब पांच छह सात आठ नौ दस फीट मिट्टी के नीचे दब जाएँगे। बड़ी बड़ी चमकदार बिल्डिंग सब धराशायी होकर नीचे आना शुरू हो जाएँगी। 500 साल में कुछ नहीं होगा, ये सब मिट्टी के नीचे दब चुका होगा। नेचर ऐसे ही काम करता है। दो तीन चार पांच हजार साल बाद मानव सभ्यता के सारे अवशेष गायब हो जाएँगे। उसके बाद कोई आए और खोद के निकाले तो उसको मिलेगा। इतने लेयर तक वो खोद के सब देखेगा, फिर और नीचे जाएगा तो उसको इसके पहले की चीजें मिलेंगी। This is how civilizations have come and gone. तो वो अच्छी किताब थी, वो पढ़ के काफी एक सेंस ऑफ बैलेंस दिमाग में आता है कि ज्यादा होशियार बनने की जरूरत नहीं है। एब्सोल्यूट डेटिंग, इसमें आपको एक्चुअल तारीखें पता चल जाती हैं कि भाई ये कितने लाख करोड़ साल पुराना है। और अब तो पृथ्वी की एग्जैक्ट एज और वो सब इतना बारीक हो गया, ये साइंस तो कि पूछिए ही मत। इस पर मैंने कुछ नोट्स दिए हैं, पावर पैक वाले सारे नोट्स डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और लॉजिकली अंडरस्टैंडिंग मैंने इसको एक बार और तार्किक रूप से यहाँ लिख के समझा दिया है। जिनको अभी भी समझ में नहीं आया तो थोड़ा सा दस मिनट लगा के इसको पढ़ना और इसको समझना। एक ग्लॉसरी भी दे रहा हूं क्योंकि इसमें से कोई चीजें एग्जाम में पूछ सकते हैं। ऐसी ग्लॉसरीज बहुत यूजफुल रहती हैं, इनमें से कोई एक पर्टिकुलर टर्म पे कोई एमसीक्यू बन सकता है, इसलिए सारा दे दिया, ठीक है, क्योंकि छोटी छोटी चीजें तो पढ़नी पड़ेंगी, पढ़ानी पड़ेंगी ना, कैसे होगा नहीं तो। मैंने आपसे कहा था बहुत पुरानी पुरानी तारीखें भी निकालते हैं, तो ये वो पद्धतियाँ हैं। पोटेशियम आर्गन भी है, यूरेनियम लेड भी है, बिलियंस ऑफ ईयर्स तक चली जाती है, फिशन ट्रैकिंग है। अब हम आपको कुछ प्रीलिम्स के क्वेश्चन करवा देते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारी रनिंग सीरीज का क्वेश्चन 112 हमने आपको वादा किया है कि इस कोर्स में 800 क्वेश्चन प्रीलिम के करवा देंगे क्लास में, जो आपकी लर्निंग के लिए अद्भुत हैं, लेक्चर्स के साथ मैप्ड हैं और डाउट क्लियरिंग सेशन में हम अलग से क्वेश्चंस करवा रहे हैं। तो आप बस ढंग से करते चलें, हमारी यही आपसे रिक्वेस्ट है। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है। आज हमारा ओरिएंटेशन लेक्चर था तो मैं जनरल क्वेश्चंस ले रहा हूं प्रीलिम के, ठीक है। जरूरी नहीं कि वो एग्जैक्ट टॉपिक से मैच करें, उसके घबराने की जरूरत नहीं है, आपने घबराना नहीं है। क्या लगता है आपको? ये 2022 का ही सवाल था।
क्यूबिट किस सेंस में यूज होता है? तो नेचुरली क्यूबिट क्वांटम कंप्यूटिंग में यूज होता है। इस चीज के ऊपर हम आगे अभी लेक्चर्स में बहुत अच्छे से पढ़ाने वाले हैं। ये, ये इसी साल का क्वेश्चन था। रनिंग सीरीज क्वेश्चन 113, ये भी 2022 का ही सवाल है। निम्नलिखित कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज पर ध्यान लगाएँ और इनमें से कौन सी शॉर्ट रेंज डिवाइसेस है वो बताइए। तो इस तरह की चीजें, इस तरह की लिस्टिंग हम आपको आने वाले लेक्चर्स में इस मॉड्यूल में अच्छे से करवाएँगे और इसका सही उत्तर है ऑल ऑफ दीज। ये 2022 प्रीलिम्स का क्वेश्चन है भैया, ठीक है। रनिंग सीरीज क्वेश्चन 114, अब ये इतना बड़ा एक पूरे पेज को भर दे ऐसा क्वेश्चन था, तो यहाँ हमको उसको थोड़ा दबाना पड़ा, तो ये विजिबल नहीं है, माफी चाहते हैं। यदि एक मेजर सौर तूफान, सोलर स्टॉर्म पृथ्वी पर आ जाए तो पृथ्वी पर क्या असर होगा? जीपीएस और नेविगेशन फेल हो जाएगा, सुनामी इक्वेटर पे आ जाएगी, पावर ग्रिड डैमेज हो जाएगा, इंटेंस ऑरोराज होंगे, फॉरेस्ट फायर हो जाएगी, ऑर्बिट्स ऑफ सैटेलाइट डिस्टर्ब हो जाएँगे, shortwave radio communication of the aircraft flying over polar regions could be interrupted. अब देखकर तो लग रहा है कि ये तो इतना भयंकर क्वेश्चन है कि कोई फिजिसिस्ट ही सॉल्व कर पाएगा। एक्चुअली ये है बहुत सरल क्वेश्चन। पढ़ते पढ़ते आप जैसी टू पर आओगे तो इक्वेटोरियल क्षेत्र में सुनामी, देखिए सोलर स्टॉर्म से कभी सुनामी तो आ ही नहीं सकती ना, मतलब ये तो नॉनसेंस बात है। तो टू तो गलत है। अगर टू गलत है, ऑप्शन ए गया, ऑप्शन बी गया, ऑप्शन डी गया, ऑप्शन सी ही सही है। खेल खत्म, ऑप्शन सी इज करेक्ट। ये बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है, लेकिन थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए था। ऐसे क्वेश्चंस को सिटर्स भी कह सकते हैं। 115 पर आ जाएँ। एनवायरमेंट और इकोलॉजी का सवाल है, लेकिन मॉड्यूल कॉमन है इसलिए मैंने ले लिया। ग्रीन वॉशिंग क्या होती है? ठीक है, अब आपसे पूछा जा रहा है कि भैया बताओ ग्रीन वॉशिंग क्या होती है। तो ये हमने हमारे सेशंस में बहुत अच्छे से पहले पढ़ाया था, इस तरह की टर्मिनोलॉजीज में बहुत अच्छे से कवर करवा देता हूं। ये भी 2022 का ही क्वेश्चन था। ग्रीन वॉशिंग बेसिकली एक नेगेटिव शब्द है जो ये बताता है कि कोई कंपनी फ्रॉड करके ऐसा दुनिया को दिखा रही है कि मैं बड़ी इको फ्रेंडली कंपनी हूं, जबकि वो होती नहीं है। ऐसा बहुत सी कंपनियाँ करती हैं, अच्छा खासा फ्रॉड चल रहा है इस नाम पे। प्रश्न क्रमांक 116 रनिंग सीरीज का कर लो बेटा। ये थोड़ा सा केमिस्ट्री टाइप का है कि इनमें से कौन सा केमिकल चेंज का उदाहरण है। ये 2014 का सवाल है। तो हम सभी इस तरह के सवाल पहले कर भी चुके ही होंगे, अपने स्कूलों में पढ़े होंगे, देखे होंगे, यस और नो।
क्या लगता है आपको ए बी सी डी में से इसका उत्तर क्या होना चाहिए, बताएँ। माफी चाहता हूँ, क्वेश्चन हट गया स्क्रीन से, ये रहा क्वेश्चन। बोलो बेटा, क्या लगता है आपको इसका उत्तर क्या होना चाहिए? नेचुरली केमिकल चेंज तो केवल थ्री ही है ना, सावरिंग ऑफ मिल्क, बाकी के तो केमिकल चेंजेस है नहीं। ऑप्शन बी। 117 पर आ गए रनिंग सीरीज का। आज हमने कार्बन साइकिल भी देखी थी। 2014 में कार्बन साइकिल का सवाल आ गया था। ऐसी बहुत सारी साइकिल जो पृथ्वी पर चलती हैं वो हम हमारे कोर्स में आगे पूरा अच्छे से पढ़ाने वाले हैं। फिलहाल which of these adds CO2 to the carbon cycle, और इसका सही उत्तर है सी, 1, 2 एंड 4 ओनली। समझ गए? अब इसको क्विक सॉल्व करने का, फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड इज नॉट रिलीज्ड, तो अगर उसमें कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज नहीं हो रही है तो आपका ये ऑप्शन चला जाता है, ये ऑप्शन एक्सेट्रा। ठीक है, क्वेश्चन 118 रनिंग सीरीज का 2015 का सवाल है। गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है? अब आप देखिए, ये सवाल यूपीएससी प्रीलिम में पूछा है तो कुछ भी पूछ सकते हैं। अपने दिमाग में प्री कंसीव्ड नोशन लेकर अगर तुम चल रहे हो कि ये थोड़ी पूछेगा, वो थोड़ी पूछेगा, फिर तो तुम्हें पता ही नहीं है क्या क्या पूछेगा। तो गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है? बहुत अच्छा सवाल है, बहुत सिंपल सवाल है। किसी भी सितारे के आसपास वो क्षेत्र जिसमें कोई प्लेनेट पे जीवन हो सकता है, लेकिन यहाँ तो सितारा है ही नहीं, तो फिर सवाल पृथ्वी का है। पृथ्वी की सरफेस के ऊपर का हैबिटेबल जोन। अब ये बड़ा डराने वाला कॉन्सेप्ट है। आप इस पूरी पृथ्वी को अगर देखते हैं तो इस पे लाइफ केवल कुछ किलोमीटर के दायरे में ही जी सकती है। उसके 2-3 किलोमीटर ऊपर चले जाओ आप मर जाओगे, 2-3 नीचे मर जाओगे। Life is a very rare occurrence on a very thin film on this planet, and that planet itself is very lucky because it is in the perfect habitable zone around the sun. Geography के मॉड्यूल में हम इसको देखेंगे गोल्डीलॉक्स जोन को वापस से। तो इसका आंसर था ए। आई होप आपको मजा आया। आगे के लेक्चर्स में और क्वेश्चंस लेंगे। अब जो हमने आज नया मॉड्यूल चालू किया है एनवायरमेंट इकोलॉजी साइंस टेक्नोलॉजी का, उसके पहले लेक्चर में ही सारे मेंस के क्वेश्चन इस पूरे मॉड्यूल के मैं आपको दे रहा हूँ। 6 पन्नों में है ये।
आराम से आने वाले दिनों में इनमें से एक एक क्वेश्चन के उत्तर आप लिखें अपनी नोटबुक में, टेलीग्राम ग्रुप में भी लिख सकते हो और डिस्कस कमेंट में तो लिखना ही लिखना। तो इसी के साथ हमारा ओरिएंटेशन होता है कंप्लीट। ये लेक्चर हमने यूट्यूब पर भी पूरा रिलीज किया है स्टूडेंट्स के फायदे के लिए, अच्छे से इसको पढ़िएगा। पूरा एजेंडा आज का हमारा कंप्लीट हो गया। आपने अभी तक अगर पावर पैक ज्वाइन नहीं किया है, तुरंत आज क्या ज्वाइन करें, जितना अभी तक हुआ है वो आपको मिलेगा। साढ़े छह महीने की, सात महीने की साइकिल में कोर्स होता है, तो आप आगे भी कंटिन्यू करेंगे, सेम चीज आगे आप कवर कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको फिर से इनवाइट करता हूं पावर पैक ज्वाइन करने के लिए, और हमारे सभी स्टूडेंट्स को फिर पावर ऑफ टेन जरा सॉल्व अच्छे से पढ़ लेना बेटा, क्विज वगैरह सॉल्व कर लेना, और कैसा लगा आज का पहला lecture orientation to science and technology हमें जरूर बताना। इसी के साथ आज की क्लास को समाप्त करने का समय हो गया है। आज मंडे शाम को छह बजे आपका लाइव डीसीएस है जो सैटरडे को नहीं हो पाया था, वो मंडे शाम को होगा। कल सुबह सात बजे फिर से अगली रेगुलर क्लास इसी मॉड्यूल का नेक्स्ट पार्ट। तो कल हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसा हमने आपको क्लास की शुरुआत में बताया था, कल होगा important concepts in science and technology. बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैं पढ़ाऊंगा जो सीधे सीधे क्वेश्चन के रूप में आ सकते हैं। इसी के साथ आज की क्लास को समाप्त करते हैं। नमस्कार, जय हिंद।